We will be revising rectification of error in today's class. Rectification of errors. Okay. तो Rectification of Errors में अपने एक एक करके कॉन्सेप्ट समझते हैं। Exactly sir, rectification of error ये जो फ्रेज है ये हम लोग को खुद बोल रहा है कि सर कोई गलती हो गया है उसको रेक्टिफाई कैसे करें, कोई गलती हो गया है उसको रेक्टिफाई कैसे करें, रेक्टिफाई करने का तरीका बताइए, rectification of errors, right. Phrase अपने को खुद बोल रहा है। Okay, thank you Roshni, Garima, Manvi. तो अब एक एक करके बात को अच्छे से समझते हुए सुनते हुए चलो, इशू होगा कुछ भी तो मैसेज करना। देखो, जब अपने अकाउंटिंग स्टार्ट किए ना एकदम प्रॉपर, तो अपने अकाउंटिंग का डेफिनेशन पढ़े कि sir accounting is an art of recording, classifying, summarising, analysing and interpreting the financial information and communicating the results thereof to the interested users. ठीक है, ये अपना अकाउंटिंग का डेफिनेशन था और इसी में हम लोग का अकाउंटिंग प्रोसेस भी निकल के आ रहा है, इसी में हम लोग को अकाउंटिंग प्रोसेस भी समझ में आ रहा है सर, राइट। पहले सर हम लोग ट्रांजेक्शन को रीड करते हैं, उसको रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद वो सारा रिकॉर्डिंग हुआ हुआ को हम लोग क्लासिफाई करते हैं इनटू लेजर्स, राइट। तो रिकॉर्डिंग को अपने बोल रहे थे जर्नल एंट्रीज या सब्सिडियरी बुक्स, एंड फिर उसको जब अपने क्लासिफाई कर रहे थे तो उसको बोल रहे थे लेजर पोस्टिंग, लेजर्स। ठीक है, एक बार इसी बेसिक से अपने स्टार्ट करते हैं कि सर जैसे मान लो कोई एक ट्रांजैक्शन हुआ, एकदम basic transaction, Golu started business with cash rupees 10,000। Okay, तो अपने क्या बोल रहे थे, ध्यान से समझना, अपने बोल रहे थे सर इसका आप जर्नल एंट्री पास करिए, cash account debit to capital account, कितना, 10,000, राइट। और फिर अपने क्या करते थे, अपने कैश अकाउंट बनाते हैं और कैपिटल अकाउंट बनाते हैं।
अपने कैश अकाउंट में क्या लिखते हैं, टू कैपिटल अकाउंट 10,000, एंड यहां पे कैपिटल अकाउंट में अपने लिखते हैं बाई कैश अकाउंट 10,000, करेक्ट। इस ट्रांजैक्शन का यही जर्नल एंट्री है और यही लेजर पोस्टिंग है, राइट। ध्यान से सुनना, इसी को अपने बोलते हैं रिकॉर्डिंग, एंड ये जो अपने नीचे काम किए इसको बोलते हैं क्लासीफाइंग। ये हो गया रिकॉर्डिंग और ये उसी ट्रांजैक्शन को अपने क्लासीफाई कर दिए दोनों अलग-अलग लेजर में, राइट। ध्यान से देखो, जब जर्नल एंट्री पास हो रहा है तो सेम अमाउंट से डेबिट और सेम अमाउंट से क्रेडिट अपने कर रहे हैं, राइट। लेजर में जब पोस्टिंग करते हैं तो एग्जैक्टली यही वाला बैलेंस अपना उठ के यहां आ जाता है और ये वाला बैलेंस अपना यहां चला जाता है, करेक्ट सर। ये यहां तक का बात हम लोग को एकदम एकदम क्लियर है, इसमें तो कोई आप नया बात अभी तक किए ही नहीं। अभी सुनो, मान लो से बाई मिस्टेक, बाई एरर लिख लो, बाई एरर मतलब कोई एरर हो गया, while passing the journal entry amount was written as rupees 1000, गलती से इंस्टेड ऑफ 10,000, इंस्टेड ऑफ 10,000, ध्यान से समझो, आपको गोलू कैपिटल कितना लेके आया 10,000 का, आपने देख लिया सर जर्नल एंट्री क्या होना चाहिए था और classification that is ledger posting क्या होना चाहिए था, ये हम लोग देख चुके। बट से फॉर एग्जांपल गलती से by error journal entry pass किए ना, ये वाला जर्नल एंट्री जो पास किए इसमें अमाउंट 10,000 जो लिखना चाहिए था गलती से 1000 लिख दिए, यही तो गलती हुआ, हो सकता है। अपने इनफैक्ट कितना बार देखते हैं कि आप लोग भी जब घर में अपना होमवर्क करते हो तो कितना सिली सिली मिस्टेक हो जाता है, इंसान है भाई, गलती तो हो सकता है। अब ये गलती हो गया और मान लो गलती होते ही आपको गलती पता चल गया, राइट, गलती हुआ और गलती होते ही आपको पता चल गया, तो आप क्या करोगे? हुआ क्या एरर, एरर क्या हुआ? एरर हुआ सर जर्नल एंट्री जब पास हुआ तो कैश अकाउंट डेबिट आप कर दिए गलती से थाउजेंड, एंड कैपिटल अकाउंट को भी आप क्रेडिट कर दिए गलती से वन थाउजेंड, राइट। यहां पे एरर क्या हुआ है? एरर हुआ है जर्नल एंट्री में, ध्यान देना, दिस इज इंपॉर्टेंट बात, right. Now as soon as you observe this error, you know the effect of this error. इस एरर के वजह से क्या हुआ सर? इस एरर के वजह से impact of error, cash should be debited more rupees 9000 and capital should be credited more rupees 9000. Very good, एकदम करेक्ट है रोशनी, एडवांस में आपने आंसर दिया कि इसका इंपैक्ट क्या हुआ कि कैश शुड बी डेबिटेड और 9000 से सर डेबिट करिए, गलती से इसको आप सिर्फ 1000 डेबिट कर दिए ना, प्लस 9000 करिए यहां पर, ये 10000 होना चाहिए था ना, आप 9000 गलती से कम कर दिया, आप एक जीरो नहीं लगाए ना, जिसके वजह से 9000 का डिफरेंस हो गया। एंड इसको भी यहां पर क्रेडिट करिए प्लस 9000, राइट। तो impact is cash should be debited more 9000 and capital should be credited more 9000। तो अपने अब इसको रेक्टिफाई करने के लिए, to rectify pass the journal entry, cash account debit to capital account 9000। Okay, next scenario.
यहां तक आप लोग को कोई भी डाउट हो तो पूछो, otherwise we are moving on to the next scenario. Next scenario क्या गलती हो सकता है समझना। Say the journal entry passed was correct, that is cash account debit to capital account 10,000. However, while ledger posting, while ledger posting, capital was credited by rupees 1000 instead of 10,000, right? हुआ क्या, आप जर्नल एंट्री करेक्ट पास किए, अभी एरर देखो, एरर क्या हुआ, एरर ये हुआ कि जो कैश का लेजर बना ना, उसमें तो टू कैपिटल अकाउंट जो जाना चाहिए था वो 10,000 हो गया, कैश अकाउंट को डेबिट आप करेक्ट कर दिए, लेकिन जब आप कैपिटल अकाउंट बनाए, जब आप कैपिटल अकाउंट बनाए तो यहां पे बाई कैश जो लिखना चाहिए था ना, वो गलती से 1000 हो गया। This is the error, right? Rectification of error chapter पूरा अच्छे से समझने के लिए पहले खाली एरर तो समझो कि सर गलती क्या हुआ। आपको समझ में आया पहला वाला सिनेरियो में क्या हुआ था, एंट्री, जर्नल एंट्री में गलती था। अभी यहां पर क्या हुआ, जर्नल एंट्री तो सर करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, लेजर पोस्टिंग के टाइम पर कैपिटल में एरर हो गया, राइट। हो ही सकता है सर गलती से कैश में 10,000 और यहां पे 10,000 लिखना था, बट गलती से 10,000 की जगह 1000 लिखा गया, राइट। अगर आपको एरर समझ में आ गया, अगर आपको एरर समझ में आ गया तो रेक्टिफाई करना इजी है। इंपैक्ट समझो, इंपैक्ट is, ठीक है, आप लोग अग्री कर रहे हो सब कोई, the impact of this error is that capital should had been credited by rupees 9000 more full stop. सब कोई प्लीज अग्री करो गाइज, प्लीज अंडरस्टैंड, ये अपने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अभी डिस्कस कर रहे हैं। यहां तक का बात आपको आई होप क्लियर है, कोई भी डाउट है तो पूछो। The impact of this error is that capital should have been credited by rupees 9000 more. Capital को 9000 और क्रेडिट करना होगा सर, गलती से कैपिटल ना सिर्फ 1000 क्रेडिट रह गया, राइट। आप लोग यहां से एक लेवल बियॉन्ड अभी जाने का कोशिश करना। पहले ये वाला बात करें, से this error is identified before preparation of trial balance. To rectify, please देखो यहां पे ये जो एरर हुआ है, यहां पे सिर्फ कैपिटल अकाउंट को 9000 और क्रेडिट करना है और कुछ नहीं करना है। कैश अकाउंट में कोई मिस्टेक नहीं है, कैश अकाउंट एकदम करेक्ट, जो 10,000 डेबिट होना चाहिए था 10,000 डेबिट हुआ है। खाली कैपिटल अकाउंट को जो 10,000 से क्रेडिट करना था वो 10,000 से क्रेडिट नहीं होकर सिर्फ 1,000 क्रेडिट हुआ। कैपिटल अकाउंट को और 9,000 से क्रेडिट करना है, बट डेबिट और किसी को कुछ नहीं करना है, राइट। इसका मतलब यहां कोई जर्नल एंट्री नहीं पास हो सकेगा। अभी तक ट्रायल बैलेंस बना नहीं है, मान के चल रहे हैं, यहां कोई जर्नल एंट्री पास नहीं हो सकेगा, क्योंकि अपने क-, सर कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, डेबिट किसको करें, राइट। डेबिट में तो कोई मिस्टेक है ही नहीं, डेबिट तो जो होना चाहिए था एकदम करेक्ट हुआ है, राइट। इसीलिए इस टाइप का एरर को कैसे करते हैं रेक्टिफाई, देखो कैपिटल अकाउंट में आपको ऑलरेडी दिख रहा है बाई कैश अकाउंट 1000। रेक्टिफाई जो आप करोगे, रेड पेन से बता रहे हैं, ध्यान से देखो, रेक्टिफाई जो आप करोगे यहां पे लिख देना बाई Rectification of incorrect posting.
बस खत्म, कोई जर्नल एंट्री पास नहीं हो सकेगा। आपको double entry system, total of the debit and the total of credit match कराते हुए चलना पड़ता है। आप गलती ऐसा कर दिए कि आप total of the debit and the total of credit को आप मैच नहीं करवाएँ, आप मैच नहीं करवाए, आप यहाँ पे डेबिट वाला काम तो 10,000 का कर दिए और क्रेडिट वाला काम 1000 का कर दिए सिर्फ। आप डेबिट और क्रेडिट के टोटल का बैलेंस को बिगाड़ दिए, राइट। तो कोई जर्नल एंट्री के थ्रू रेक्टिफाई थोड़ी ना हो पाएगा। इसको रेक्टिफाई करने के लिए यहाँ पर टू रेक्टिफाई बस ये वाला काम करना पड़ेगा। कैपिटल अकाउंट के लेजर में जाकर के by Rectification of incorrect posting लिख के 9000 को क्रेडिट कर देना पड़ेगा। ये टोटल आपका जो 10,000 क्रेडिट होना चाहिए था अब हो गया, correct. But say, but say trial balance is prepared, note that trial balance is prepared and error is identified after the preparation of trial balance. Please इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना। आपने क्या किए थे, आपने ये मिस्टेक किए थे। अरे मिस्टेक कोई जानबूझ के थोड़ी ना करता है, मिस्टेक तो मिस्टेक है ना, गलती से हो जाता है, हो गया। अपने यही लेजर बना लिए, लेजर का बैलेंसेस निकाल लिए, लेजर का बैलेंसिंग करके ट्रायल बैलेंस बनाने गए। जब अपने ट्रायल बैलेंस बनाए तब तक भी अपने को मिस्टेक पकड़ में नहीं आया। जब ट्रायल बैलेंस बनाए, while preparing the trial balance, अपने को पता है सर ट्रायल बैलेंस में दो कॉलम होता है, एक डेबिट कॉलम एक क्रेडिट कॉलम। और डेबिट कॉलम में क्या-क्या जाता है, जो लेजर का डेबिट बैलेंस होता है वो सब डेबिट कॉलम में जाता है। जो जो लेजर का डेबिट बैलेंस होता है वही सब तो उठा उठा के ट्रायल बैलेंस के डेबिट साइड में लिखते जाते हैं। जो जो लेजर का क्रेडिट बैलेंस होता है उसको उठा उठा के ट्रायल बैलेंस के क्रेडिट साइड में लिखते जाते हैं। बट सर यहाँ तो ऐसा प्रॉब्लम हो गया और अपना ट्रायल बैलेंस मैच होता है, बट यहाँ इस एरर के वजह से, please understand this basic point, इस एरर के वजह से ट्रायल बैलेंस का total of the debit side and the total of credit side नहीं मैच हो रहा होगा। Total of the debit and the total of credit में 9000 का डिफरेंस होगा। इनफैक्ट आपको यह भी समझ में आ रहा है कि सर क्रेडिट साइड का टोटल ना 9000 से कम होगा।
इस बात पे थोड़ा सा गौर फरमाओ, अग्री करो और रिस्पॉन्स दो कि हाँ सर ये तो एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है कि Rectification हम लोग को अब अलग तरीके से करना पड़ेगा, बिकॉज जो ट्रायल बैलेंस बना था ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो पाया होगा पक्का ही, क्योंकि ट्रायल बैलेंस कैसे बनता है, लेजर का बैलेंस का एक समरी है, right, it is a summary of the ledger balances. तो जो जो लेजर का डेबिट बैलेंस आ रहा है वो सब डेबिट कॉलम में लिखते चले गए, जो जो लेजर का क्रेडिट बैलेंसेस आ रहा है वो लिखते चले गए, और फिर वो दोनों total of the debit and the total of credit match हो जाता है, है ना। अपने एकदम ट्रांजैक्शन लेवल से ही जब जर्नल एंट्री पास करते हैं तो equal amount of debit equal amount of credit चलता है, फिर लेजर पोस्टिंग भी equal amount of debit equal amount of credit होता है, फिर जब ट्रायल बैलेंस बनता है तो total of the debit and the total of credit match हो जाता है। लेकिन यहाँ आपने लेजर में एक गलती कर दिए थे, खाली क्रेडिट अपना 9000 और होना चाहिए था, वो नहीं हुआ, तो अपना लेजर जो क्रेडिट होना चाहिए था 9000 नहीं हुआ, इसका मतलब वो ट्रायल बैलेंस में भी 9000 कमती गया हुआ है, इसका मतलब ट्रायल बैलेंस में क्रेडिट साइड 9000 से शॉर्ट है। इसका मतलब अपने ट्रायल बैलेंस को मैच कराने के लिए, ट्रायल बैलेंस में पढ़े हुए हैं, ट्रायल बैलेंस को मैच कराने के लिए उस क्रेडिट साइड में अपने क्या लिख देते हैं, अपने सस्पेंस लिख देते हैं, अपने सस्पेंस लिख देते हैं, मतलब सस्पेंस का क्रेडिट बैलेंस आ रहा होगा। ठीक है, इस ये जो अभी अभी बोले ना, इस बात पे प्लीज थोड़ा सा गौर फरमाओ, समझो कि हाँ सर ये बात तो हम लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। Impact, since the trial balance is a summary of ledger balances, the credit side total of trial balance is rupees 9000 short due to balance or due to credit balance of capital account being 9000 short. ना trial balance summary of ledger balances है, the credit side total of the trial balance is rupees 9000 short due to credit balance of capital account being 9000 short. ना, तो To match the trial balance, suspense account credit side 9000 placed. Now the overall impact is that capital should be credited more rupees 9000, and since suspense account have credit balance of 9000, it should be debited by rupees 9000 to cancel or close the suspense account. To rectify, बताओ रेक्टिफाई करने के लिए जर्नल एंट्री क्या पास करें? Suspense account debit to capital account, right. अब देखो एरर सेम है, एरर सेम है। एरर क्या था? एरर ये वाला था सिर्फ कि कैपिटल में सर 10,000 की जगह 1,000 चला गया, 10,000 की जगह 1,000 चला गया, राइट। तो अगर ये एरर, ये जो एरर है, अगर ये ट्रायल बैलेंस के पहले पता चल जाए तो अपने सीधा ट्रायल बैलेंस तो अभी तक बना ही नहीं है, तो लेजर में करेक्शन कर दो। बट अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है तो अब आप लेजर में करेक्शन करके क्या करोगे, राइट? क्योंकि ट्रायल बैलेंस तो बन चुका उस लेजर का बैलेंस को लेके, और जब ट्रायल बैलेंस बनाए तो जबरदस्ती का एक सस्पेंस अकाउंट खुल चुका, अब अपने को सस्पेंस अकाउंट भी तो खत्म करना पड़ेगा। अरे ट्रायल बैलेंस अगर बन गया मतलब जबरदस्ती का एक सस्पेंस अकाउंट आ गया। अब अगर आपको रेक्टिफाई करना है तो वो जो जबरदस्ती का सस्पेंस अकाउंट खुला हुआ है उसको भी तो हटाना पड़ेगा, वो भी तो अब एक एरर जबरदस्ती करना पड़ गया था अपने को ट्रायल बैलेंस को मैच कराने के लिए। तो सस्पेंस अकाउंट जो जबरदस्ती क्रेडिट पड़ा हुआ है उसको भी डेबिट करो, और कैपिटल को तो सर क्रेडिट करना ही था, तो अपने जर्नल एंट्री उस केस में पास कर सकते हैं, राइट। अब हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं, सुनो नेक्स्ट बात क्या कर रहे हैं सुनो, यहां तक का बात आई होप सबको क्लियर है। When subsidiary books is maintained, purchased on credit is 5000, credit 3000, 2000। On credit में मान लो फ्रॉम श्याम, फ्रॉम राहुल। ओके, क्या बोले? मान लो सब्सिडियरी बुक मेंटेन हो रहा है। सब्सिडियरी बुक का मतलब अपना जो अभी एग्जांपल है उसमें कैश बुक एक सब्सिडियरी बुक है वो मेंटेन हो रहा है और परचेज बुक मेंटेन हो रहा है।
फॉर एग्जाम्पल, राइट। मान लो कैश बुक भी एक सब्सिडियरी बुक है, आप लोगों को पता है, और परचेज बुक, ये दो बुक मेंटेन हो रहा है, अपने उसके ऊपर एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद ट्रांजैक्शन क्या हुआ, बिजनेस में दस हजार रुपया लेके आया, उधार में पांच हजार रुपया का गुड्स खरीदा किससे, श्याम से, उधार में तीन हजार रुपया का गुड्स खरीदा किससे, राहुल से, एंड दो हजार रुपया का गुड्स खरीदा कैश में, ठीक है। अब इसका proper recording classifying, recording classifying का फ्लो समझो क्या होता है। रिकॉर्डिंग वाला पार्ट करते हैं पहले। रिकॉर्डिंग वाला पार्ट में क्या हुआ sir, cash brought in business, इसका रिकॉर्डिंग कहां होता है, इसका रिकॉर्डिंग कहां होता है, कैश बुक में होता है। तो समझो, अगर रिकॉर्डिंग कैश बुक में हो गया या रिकॉर्डिंग परचेज बुक में हो गया, इसका मतलब अलग से जर्नल एंट्री नहीं पास होगा। सब्सिडियरी बुक का मतलब क्या क्या होता है sir, cash book, purchase book, sales book, purchase return book, sales return book, bills receivable book, bills payable book. And अगर ये सब बुक में कुछ भी नहीं हो पाया, अगर ये सारे बुक में कुछ नहीं आ पाया, देन जर्नल प्रॉपर है। तो इसका मतलब को हर एक ट्रांजैक्शन क्या तो कैश बुक में रिकॉर्ड होगा, क्या तो परचेज बुक में होगा, क्या तो सेल्स बुक में होगा, या तो परचेज रिटर्न बुक में होगा, या सेल्स रिटर्न बुक में होगा, या बिल्स रिसीवेबल बुक में होगा, या बिल्स पेएबल बुक में होगा। अगर ये सब में किसी में नहीं हो पाया तो जर्नल प्रॉपर में रिकॉर्ड होगा, राइट। मतलब ऐसा नहीं है कि हर एक ट्रांजैक्शन का जर्नल एंट्री तो पास होगा ही ना, अगर किसी सब्सिडरी बुक में रिकॉर्ड हो गया तो उसमें रिकॉर्ड हो गया, वो जर्नल एंट्री का रिप्लेसमेंट हो गया, अब अलग से जर्नल एंट्री पास करने का जरूरत नहीं पड़ता है। ओके, हाँ, पर लेजर जैसे बनता है वो एज इट इज वैसे ही बनेगा, लेजर में कोई चेंज नहीं आएगा। देखो अपने जो एग्जाम्पल लिए हैं उसको बहुत अच्छे से समझो, इसका रिकॉर्डिंग कैसे हो रहा है। एक एक ट्रांजैक्शन, अगर कैश का लेन देन है, कैश आया या कैश गया, मतलब सर वो सारा ट्रांजैक्शन जिसमें कैश प्लस या कैश माइनस होता है वो कैश बुक में रिकॉर्ड हो जाता है, उसको आपको और कहीं भी रिकॉर्ड नहीं करना है, ठीक है। इसका मतलब आपके पास एक कैश बुक है, कैश बुक, कैश बुक में जब बिजनेस में पैसा आया तो टू कैपिटल अकाउंट, ये जो अपने बना रहे हैं इसमें सिर्फ कैश कॉलम है।
कितना? दस हजार रुपया में बिजनेस स्टार्ट हुआ। ओके, ये हो गया ट्रांजैक्शन नंबर वन का जर्नल एंट्री खत्म। गुड्स परचेज्ड ऑन क्रेडिट, उधार में गुड्स खरीदा, ध्यान से याद करो, जब उधार में खरीदते हैं तो परचेज बुक में, और अगर कैश परचेज हुआ है तो sir because cash plus minus हो गया तो कैश बुक में, राइट। तो ये वाला ट्रांजैक्शन कहां रिकॉर्ड होगा? परचेज बुक में रिकॉर्ड होगा, परचेज बुक। ठीक है, हम सिंपल फॉर्मेट में दिखा रहे हैं। एक श्याम्स अकाउंट, श्याम, श्याम से कितना में खरीदा? पांच हजार रुपया। राहुल्स अकाउंट तीन हजार रुपया। फिर लास्ट ट्रांजैक्शन कैश परचेज हो रहा है टू थाउजेंड का। कैश परचेज हो रहा है मतलब कैश कम हो रहा है और परचेजेस आ रहा है, बाई परचेजेस टू थाउजेंड। ध्यान से देखो, ये चारों ट्रांजैक्शन का, ये चारों ट्रांजैक्शन का जर्नल एंट्री हो गया, जर्नल एंट्री हो गया, ध्यान से देख लो, राइट। ये चारों ट्रांजैक्शन का अपने जर्नल एंट्री पास कर दिए। जर्नल एंट्री का मतलब रिकॉर्डिंग हो गया, राइट। तो जर्नल एंट्री नहीं पास हुआ तो क्या हुआ सर? सब्सिडियरी बुक में तो रिकॉर्ड हो गया ना, सब्सिडियरी बुक में पास हो जाना, सब्सिडियरी बुक में रिकॉर्ड हो जाना is as good as journal entry pass हो जाना। अब इससे हम लोग पोस्टिंग करेंगे, लेजर पोस्टिंग। Now classifying, ये अपना काम हुआ रिकॉर्डिंग वाला। अब क्लासिफाइंग देखो, क्लासिफाइंग का मतलब सर लेजर पोस्टिंग। लेजर में सर कौन कौन सा अकाउंट इन्वॉल्व है? एक तो सर कैश अकाउंट इन्वॉल्व है, ध्यान से याद करो, ये बात आपको अच्छे से पता होना जरूरी है कि cash book acts as a journal as well as ledger. Cash book अगर बना लें तो कैश अकाउंट अलग से बनाने का जरूरत नहीं है। बाकी सारा सब्सिडियरी बुक में अगर सब्सिडियरी बुक बना रहे हैं परचेज बुक, तो परचेज अकाउंट बनेगा। क्यों सर? क्योंकि परचेज बुक में खाली क्रेडिट परचेज रिकॉर्ड होता है, अब पर अपने को टोटल परचेज चाहिए होता है, तो परचेज अकाउंट में जितना भी परचेज से रिलेटेड ट्रांजैक्शन है, भले ही वो कैश परचेज हो या क्रेडिट परचेज हो, वो सारा का सारा आ जाता है। सेम सेल्स बुक में, सेल्स बुक में सिर्फ क्रेडिट सेल्स रिकॉर्ड होता है, लेकिन हम लोग को सेल्स अकाउंट बनाना पड़ेगा फिर भी। क्यों सर? क्योंकि हम लोग को टोटल सेल्स चाहिए, और सेल्स अकाउंट जो लेजर बनेगा ना, उसमें कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स दोनों आएगा, राइट। अब इसमें वापस से दूसरा लैंग्वेज में बोल रहे हैं, cash book serves the purpose of cash account also. अगर आप कैश अकाउंट बनाओगे ना तो देखोगे वो एकदम रेप्लिका है, एज इट इज है, कैश बुक की तरह, कोई चेंज होगा ही नहीं, बना के देख लो। लेकिन अगर आप परचेज अकाउंट बनाओगे तो देखोगे कि परचेज बुक और परचेज अकाउंट में डिफरेंस है। Purchase book does not serve the purpose of cash, uh, purchase account, sales book does not serve the purpose of sales account, but cash book serves the purpose of cash account also. तो सिर्फ कैश बुक ही एक ऐसा सब्सिडियरी बुक है जिसके बना लेने से उसका कॉरस्पॉन्डिंग लेजर अकाउंट बनाने का जरूरत नहीं पड़ता है। बाकी सारे डे बुक बनाने के बाद भी उसका अपने को लेजर अकाउंट भी बनाने का जरूरत पड़ता है। इसीलिए कैश बुक को बोलते हैं कि cash book is a journal as well as ledger, cash book is a subsidiary book as well as ledger, right. तो अगर अपने को कैश बुक का बैलेंस यहीं पर कैलकुलेट करना पड़े तो आप यहां पे कैलकुलेट करते हैं अपने कैश बुक का बैलेंस, अपने जानते हैं सर कैसे कैलकुलेट होता है, बाई बैलेंस कैरिड डाउन कितना, 8000। ओके, इसका परचेज बुक का टोटल अपने कर सकते हैं, पर बैलेंसिंग कुछ नहीं होता है। अब इसका क्लासिफिकेशन देखो, क्लासिफिकेशन के लिए सर कैश अकाउंट बनाएं क्या? कैश अकाउंट बनाने का जरूरत नहीं है। लेकिन सर जब बिजनेस में पैसा लेके आया तो कैपिटल तो लेके आया ना, तो कैपिटल अकाउंट बनाएंगे क्या? हाँ कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, कैपिटल अकाउंट कहीं नहीं जाएगा। तो अपना जो फर्स्ट ट्रांजेक्शन था cash account debit to capital account, जिसको अपने कैश बुक में रिकॉर्ड कर दिए, उसका कैपिटल अकाउंट तो बनेगा। कैपिटल अकाउंट में अपने लिखेंगे by cash account 10,000, perfect. Next transaction था अपना परचेज फ्रॉम श्याम, मतलब परचेज अकाउंट भी बनेगा, श्याम अकाउंट भी बनेगा। Purchase account, Shyam's account, and बाद में अपने जाके देख रहे हैं कि सर एक राहुल अकाउंट भी बनेगा।
राइट। तो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन जो था अपना, ये क्या था, goods purchased from Shyam rupees five thousand, मतलब परचेज अकाउंट में सर डेबिट होना चाहिए। ध्यान से देखो, इसका रिकॉर्डिंग अपने कहाँ किए थे, रिकॉर्डिंग यहाँ किए थे, ठीक है। ये जो पांच हजार है ना, ये निकलेगा, ये निकल के कहाँ जाएगा देखो, सॉरी, ये निकल के जाएगा श्याम अकाउंट को क्रेडिट करेंगे बाई परचेज, कितना, फाइव थाउजेंड। यस और नो, श्याम अकाउंट में क्रेडिट करना है। सर आपका मन बोल रहा होगा कि सर यहां भी लिखिए ना टू श्याम, पर ऐसा नहीं लिखते हैं। क्या करते हैं अपने, ध्यान से समझना। चलो पहले दूसरा वाला देखो, राहुल से जो क्रेडिट में खरीदे ना उसका क्या होगा देखो, ये राहुल के अकाउंट में जाएगा, ये राहुल के अकाउंट में जाएगा। और जो टू, टू राहुल टू श्याम जो आपका मन कर रहा है ना, to Shyam and to Rahul, to Shyam to Rahul जो आपका मन कर रहा है, ये काम नहीं होगा, ये काम नहीं होगा। इसके जगह क्या होगा, टू परचेज बुक टोटल कितना, एट थाउजेंड। देख लो ये वाला जो टोटल है आठ हजार, इस फ्लो को समझ लो, Rectification of Errors फेल हो जाएगा। राइट। ये थोड़ा सा एडजस्टमेंट हो जाता है, ये थोड़ा सा चेंज हो जाता है। सर परचेज अकाउंट में ये दोनों अलग-अलग का हम लोग को आदत है, लेकिन ये अलग-अलग नहीं होके एक्चुअल में इस, यही तो पर्पस था। हम लोग परचेज बुक क्यों बनाए, तब हम लोग जर्नल एंट्री पास कर लेते, राइट। किसी एक बिजनेस में हजारों परचेजेस होता है, हजारों परचेजेस होता है, राइट। वो अगर हर एक जर्नल एंट्री पास करेगा, क्रेडिट परचेज, राइट, हजारों क्रेडिट परचेज होता है, तो वो परचेज बुक बनाया और फिर एक एक को ही अगर यहां लाना पड़ा परचेज अकाउंट में, तो परचेज अकाउंट बनाने का बेनिफिट क्या हुआ? सब्सिडियरी बुक बनाने का पर्पज ही ये था कि सर हम लोग का काम थोड़ा सा रिड्यूस हो, काम थोड़ा सा ऑर्गेनाइज हो, काम थोड़ा सा फास्ट हो, इसीलिए हम लोग क्रेडिट परचेजेस का एक साथ टोटल निकाल के यहां पर लेके आ जाते हैं।
एंड फिर यहां पर ये हो गया। नेक्स्ट अपना क्या था, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन था goods purchase for cash rupees 2000। यहां पे अपने परचेज किए 2000 रुपए का कैश परचेज। अब ये जो कैश परचेज है ये कहां जाएगा, ये भी परचेज अकाउंट में जाएगा। ध्यान से समझो, ये भी परचेज अकाउंट में जाएगा। ये जो कैश परचेज है ये भी अपने को कैश अकाउंट में दिखाना पड़ेगा। कैसे दिखाएंगे देखो, to cash account 2000, therefore total purchases कितना हुआ, by balance carried down 10,000। Yes, first we prepare the purchase book and then we prepare the ledger. First we do the recording and then we do the classification. तो अब अपने क्लासिफिकेशन वाला काम कर रहे हैं, देख लो। अब आपको अगर लेजर बैलेंसेस मैच कराना पड़े तो अपने कैश बुक का तो लेजर ऑलरेडी निकाल चुके थे, कैश बुक का अपने लेजर ऑलरेडी निकाल चुके हैं। परचेज बुक का अपने पास सिर्फ टोटलिंग आता है, वो टोटल को अपने कहां लेके चले जाते हैं, परचेज अकाउंट में लेके चले जाते हैं और फिर परचेज अकाउंट का बैलेंसिंग करते हैं। यहां पे अपने शाम अकाउंट का बैलेंसिंग करेंगे, टू बैलेंस कैरिड डाउन कितना, 5000, एंड यहां पे राहुल का to balance carried down 3000, right. अब ध्यान से देखो, अब जो बात है वो काम का बात करेंगे। यहां तक आपको आई होप फ्लो क्लियर हो गया कि सर जर्नल एंट्री के जगह सब्सिडियरी बुक, सब्सिडियरी बुक से कैसे लेजर में फ्लो करता है। हम लोग को जर्नल से लेजर वाला चीज तो क्लियर रह जाता है सर, बट सब्सिडियरी बुक का क्योंकि हम लोग इतना प्रैक्टिस नहीं करते हैं ना, इसीलिए हम लोग को सब्सिडियरी बुक से लेजर का पोस्टिंग का बहुत ज्यादा क्लियरिटी नहीं हो पाता है। इसीलिए सब्सिडियरी बुक से लेजर में कैसे फ्लो होता है और फिर लेजर का बैलेंसेस जो निकलता है उसका आप लोग को फ्लो दिखाए हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, otherwise rectification of error chapter में प्रॉब्लम होता है, राइट। अगर ये फ्लो आप लोग को दिख रहा है ना तो आप एरर समझ पाओगे कि क्या गलती हुआ, नहीं तो आप एरर ही नहीं समझ पाओगे, और अगर एरर नहीं समझ पाओगे तो रेक्टिफाई कैसे करोगे। ऑलराइट, तो अपने देखो कैश अकाउंट नहीं बनाना पड़ा, ये सब बात भी आपको समझ में आना चाहिए। सर कैश अकाउंट नहीं बनाना पड़ा, ये काम तो कैश बुक में हो गया और बाकी सारा अकाउंट बनाना पड़ा। परचेज डे बुक का जो टोटल था, सिमिलरली जो सेल्स डे बुक का टोटल होता है वो सेल्स अकाउंट में चला जाता है। जो परचेज रिटर्न का टोटल होता है, परचेज रिटर्न डे बुक का जो टोटल होता है वो परचेज रिटर्न अकाउंट में चला जाता है।
राइट। जैसे परचेज बुक का टोटल परचेज अकाउंट में आ गया यहां पर, राइट। और उसके बाद अगर कोई कैश परचेजेस है, क्योंकि परचेज अकाउंट सर हम लोग को बनाना इसलिए पड़ेगा क्योंकि परचेज बुक में पूरा काम नहीं हो पाया था, परचेज बुक में तो खाली क्रेडिट परचेज रिकॉर्ड हो पाया था, और हम लोग को ट्रायल बैलेंस में ना टोटल परचेज लेके जाना पड़ता है, तो टोटल परचेज की निकालने के लिए हम लोग परचेज अकाउंट बनाते हैं अलग से, राइट। तो यहां तक का बात सबको क्लियर है क्या? बता देना एक बार, क्लियर करना, कंफर्म करना। अगर यहां तक का बात आप लोगों को क्लियर है तो सुनो आगे का बात, तब सुनो आगे का बात। Now there was an error while recording purchase from Shyam in purchase book instead of rupees 5000 amount was recorded as rupees 4000. पांच हजार रिकॉर्ड करना चाहिए था, गलती से चार हजार कर दिया रिकॉर्ड, है ना। क्या गलती किया सर? एरर क्या हुआ? परचेज बुक जो बनेगा ना, परचेज बुक जो बनेगा उसमें ये श्याम्स अकाउंट जो लिखना था ये गलत हो गया, ये गलती से चार हजार लिख दिया, ठीक है। राहुल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, राहुल अकाउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, राहुल अकाउंट का सर तीन हजार था, तीन हजार ही लिखा है, और टोटल गलती से यहां पे भी गलती हो गया, देखो ये सात हजार हो गया, है ना, होना ही था सर, अगर ये एरर हो गया तो ये टोटल भी तो एरर हो गया ना, राइट। इसको मार्क कर देते, देखो इंस्टेड ऑफ फाइव थाउजेंड, और ये भी एरर हो गया, ये अपने आप ऑटोमेटिक एरर हो गया, ऑटोमेटिकली instead of 8000, right. ये ऑटोमेटिकली ये गलती तो होना ही था। इफ दिस नहीं, नहीं, टू रेक्टिफाई क्या करे, नहीं, नहीं चलो पहले इंपैक्ट, इंपैक्ट क्या है, impact of this error, impact of this error, ध्यान से समझो। इस एरर के वजह से श्याम अकाउंट में जो पोस्टिंग होता है ना, यहां से यही वाला तो उठा के देखो, ये वाला बैलेंस को ही तो उठा के यहां से उठा के श्याम अकाउंट में लेके गए थे, देखो श्याम अकाउंट में लेके गए थे। तो ये अगर 4000 लिख दिए तो श्याम अकाउंट में जो क्रेडिट 5000 होना चाहिए था वो श्याम अकाउंट में गलती से, श्याम अकाउंट में गलती से क्रेडिट सिर्फ 4000 ही हुआ। मतलब श्याम अकाउंट को और क्रेडिट करना पड़ेगा, कितना, 1000। Shyam's account should be credited more by rupees 1000। ठीक है, पहला एरर तो ये आप लोगों को समझ में आना चाहिए, दिख रहा होगा, एकदम स्पष्ट दिख रहा होगा। और सर दूसरा, ये जो टोटल आता है ना, टोटल परचेज बुक का टोटल, ये कहां जाता है? देखो परचेज बुक का टोटल, परचेज बुक का ये वाला जो टोटल था 8000, ये कहां गया? टोटल परचेज अकाउंट में यहां गया, राइट। तो परचेज अकाउंट में डेबिट होता है, तो ये जो 8000 परचेज अकाउंट में डेबिट होना चाहिए था, ये गलती से 7000 ही परचेज अकाउंट में डेबिट हुआ। मतलब परचेज अकाउंट का जो डेबिट है वो 1000 कम हुआ, तो परचेज अकाउंट को और डेबिट करने का जरूरत है 1000 से, तब जाके करेक्शन होगा, right. Purchase account should be debited more by rupees 1000। To rectify, to rectify ध्यान से समझना, journal entry will be passed, purchase account debit to Shyam's account, right. Purchase account को सर डेबिट करना है, श्याम अकाउंट को क्रेडिट करना है, तो Rectification of entry, rectification entry pass कर दीजिए। नेक्स्ट सिनेरियो।
All the recording part is correct, however while ledger posting, please confirm करना गाइस, यहां तक का बात आप लोगों को बिल्कुल क्लियर है क्या? यहां तक का बात बिल्कुल क्लियर है क्या? Thank you. Say all the recording part is correct, however while ledger posting मतलब classifying, however while that is ledger posting, Shyam's account was credited rupees 4000 instead of rupees 5000। आपने देख चुके हैं श्याम से उधार में कितना खरीदा है, 5000 रुपए का। जर्नल मतलब रिकॉर्डिंग करेक्ट हुआ है, परचेज बुक में ना श्याम्स अकाउंट, परचेज बुक में श्याम्स अकाउंट ये 5000 ही हुआ है, ये करेक्ट हुआ है, यहां पे प्रॉब्लम नहीं हुआ है मान लो, लेकिन फिर पूरा का पूरा रिकॉर्डिंग करेक्ट हुआ, बस जब लेजर पोस्टिंग कर रहा था तो लेजर पोस्टिंग गलती से श्याम्स अकाउंट इंस्टेड ऑफ 5000 हो गया गलती से 4000। तो एरर क्या हुआ है, देखो एरर हुआ है Shyam's account by purchase account गलती से यहां पर लिखा गया 4000 इंस्टेड ऑफ 5000।
नोट, बहुत इंपॉर्टेंट बात, note, due to this error impact, ये इंपैक्ट ही बता रहे हैं और इंपॉर्टेंट बात है, due to this error Shyam's account should be credited with rupees 1000 more. There is no other error to be rectified. और कोई गलती नहीं है, खाली श्याम का अकाउंट को हजार रुपया से क्रेडिट करो, right. If, if this error is identified before preparing trial balance, to rectify क्या करना है, राइट। अभी तक ट्रायल बैलेंस नहीं बना है तो अपने पास श्याम अकाउंट है, श्याम्स अकाउंट में अपने को ऑलरेडी क्या दिख रहा है, बाई परचेज 4000 दिख रहा है। अपने क्या करेंगे, अपने एक काम करेंगे, बाई Rectification of incorrect posting, गलत पोस्टिंग हुआ था 1000, बस जो हजार रुपया क्रेडिट करना था कर दिए, खत्म। कोई जर्नल एंट्री नहीं पास कर सकेंगे ना यार, क्योंकि खाली एक क्रेडिट करना है शाम का अकाउंट 1000, डेबिट साइड में कोई गलती है ही नहीं, डेबिट जो होना था वो करेक्ट डेबिट हुआ है, क्योंकि परचेज डे बुक में गलती नहीं हुआ था, परचेज डे बुक में 5000 ही गया था, परचेज डे बुक का टोटल 8000 ही आया था, परचेज अकाउंट में वहाँ से 8000 का टोटल वो 8000 ही डेबिट साइड में गया, तो डेबिट साइड में या परचेज अकाउंट में कोई एरर नहीं है। ये तो लेजर पोस्टिंग करते वक्त जो परचेज अकाउंट में 8000 जाना चाहिए था वो 8000 ही गया, बट श्याम्स अकाउंट में जो 5000 जाना चाहिए था वो गलती से, वो गलती से 5000 की जगह 4000 चला गया, तो वहाँ 1000 रुपए का गलती हो गया। तो इसका मतलब खाली श्याम्स अकाउंट को क्रेडिट करना है 1000, डेबिट किसको करें? डेबिट करने के लिए कुछ है ही नहीं, तो कोई जर्नल एंट्री पास नहीं हो रहा है। क्या हो रहा है? Rectification ऑफ इनकरेक्ट पोस्टिंग बोल के श्याम्स अकाउंट में 1000 यहां लिख दिए, उसको जो गलत अपने, अ, करके रखे थे वो रेक्टिफाई हो गया, खत्म। अब इसका जो बैलेंस आएगा वो करेक्ट आएगा, अब total of the debit and the total of credit अब करेक्ट हो जाएगा, राइट। यही तो एरर था, राइट। लेकिन नोट, अभी भी एक इंपॉर्टेंट बात बाकी है। However, if this error is identified after trial balance, impact of error is suspense account credit balance rupees 1000 should be and Shyam's account, Shyam's account should be credited rupees 1000. To rectify, suspense account debit to Shyam's account. एकदम सिंपल सा बात है कि सर अगर आप ट्रायल बैलेंस बना लिए तो ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा होगा, क्योंकि आपका जो total of the credit side है ना, क्योंकि आप, क्योंकि आप परचेज अकाउंट यहाँ पे श्याम्स अकाउंट को क्रेडिट करे हुए थे खाली 4000, और उसके बेस पर आप ट्रायल बैलेंस बना रहे हैं, उसके बेस पर अगर आप ट्रायल बैलेंस बना रहे हैं, इसका मतलब the, the total of the debit and the total of credit will not match. Credit का टोटल will be 1000 short. उस 1000 शॉर्ट को भरने के लिए, फुल करने के लिए आप सस्पेंस अकाउंट डाल दिए वहां पर क्रेडिट साइड में। अब अपना एरर पकड़ में आया। एरर कब पकड़ में आया? If error is identified after trial balance. अब अपने को एरर पता चल रहा है, उसके पहले तक एरर पता ही नहीं चला। तो अब अगर आपको एरर पता चल रहा है तो अब आपके पास जबरदस्ती का एक सस्पेंस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है, उसको भी डेबिट करना पड़ेगा। और श्याम अकाउंट तो बेचारा जबरदस्ती का क्रेडिट कम हुआ हुआ है ही 1000 से, अ, उसको 1000 क्रेडिट और करना पड़ेगा। तब अब अपने जर्नल एंट्री पास कर पाएंगे, राइट। इससे अभी हम एक कंक्लूजन बोल रहे हैं, उस कंक्लूजन को सुनना, राइट। ये अभी पूरा लिखा हुआ देंगे आप लोग को, ये सारा कंक्लूजन क्या होता है, कंक्लूजन क्या हो रहा है सर? कंक्लूजन ये हो रहा है।
कि अगर कोई ऐस, अगर कोई ऐसा एरर है जिसके वजह से total of the debit and the total of credit का मिसमैच हो गया है, total of the debit and the total of credit match नहीं हो रहा है, in that case trial balance match नहीं हो रहा होगा, और ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा होगा इसका मतलब सस्पेंस अकाउंट खुलेगा। तो अपने जो आफ्टर ट्रायल बैलेंस Rectification करेंगे वो सस्पेंस अकाउंट के थ्रू करेंगे। लेकिन अगर कोई एरर ऐसा है, मान लो कोई एरर ऐसा है जो जर्नल एंट्री में मिस्टेक हो गया या सब्सिडियरी बुक में मिस्टेक हो गया, तो उसमें तो डेबिट और क्रेडिट दोनों का एरर हो गया, राइट, उसमें तो दोनों का एरर हो गया, डेबिट भी एरर हो गया, क्रेडिट भी एरर हो गया, और ऐसा एरर नहीं हुआ जिसके वजह से total of the debit and the total of credit mismatch हो जाए, राइट। ध्यान से देखो, अपने ऊपर अभी तक जो दो एग्जाम्पल देखे हैं ना, अपने दो एग्जाम्पल को ही अच्छे से समझे हैं। पहला वाला एग्जाम्पल में मिस्टेक कहां हुआ था? जर्नल एंट्री में गलती हुआ था, जर्नल एंट्री में गलती हुआ था। तो जब जर्नल एंट्री में गलती हुआ मतलब डेबिट और क्रेडिट दोनों में गलती हुआ, मतलब ट्रायल बैलेंस मैच हुआ, हालाँकि एरर है, एरर है लेकिन ट्रायल बैलेंस मैच हो गया। तो ट्रायल बैलेंस अगर मैच हो गया तो कोई सस्पेंस अकाउंट नहीं खुला, राइट। इसका मतलब अब जो सर जर्नल एंट्री पास होगा ना, उसमें कोई सस्पेंस अकाउंट का जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर आपका कोई एरर ऐसा हुआ है जो जर्नल एंट्री में नहीं हुआ, लेजर पोस्टिंग में हुआ, लेजर पोस्टिंग में अगर एरर हुआ, देखो यहाँ पे गलती से हजार को रिकॉर्ड कर दिए थे, इन that case आपका तो total of debit and the total of credit का बैलेंस बिगड़ गया, और अब आप अगर आप ट्रायल बैलेंस बना लिए तो सस्पेंस अकाउंट खोलें, और अगर आप ट्रायल बैलेंस नहीं बनाए ना तो सीधा उस लेजर में ही रेक्टिफाई करना पड़ेगा, कोई जर्नल एंट्री पास नहीं होगा, राइट। जब ट्रायल बैलेंस मैच हो जाता है, गलती हुआ है लेकिन ट्रायल बैलेंस मैच हो गया, राइट, इसका मतलब रिकॉर्डिंग में गलती है, आप देख पा रहे हो, इसका मतलब रिकॉर्डिंग में गलती है, राइट। अगर ट्रायल बैलेंस मैच हो गया तो उसका Rectification जो होगा वो सिंपल सा जर्नल एंट्री पास करके होगा, राइट, चाहे वो एरर पकड़ा जाए ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले या ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद, ओके। लेकिन अगर कोई ऐसा गलती है जिसके वजह से ट्रायल बैलेंस का बैलेंसिंग बिगड़ गया, राइट, या ऐसे मान लो total of the debit and the total of credit में मिसमैच हो गया, राइट, ये कब होता है सब? जब लेजर पोस्टिंग में गलती होता है। जब लेजर पोस्टिंग में गलती होता है तो किसी एक लेजर में गलती होता है, दोनों अकाउंट में गलती नहीं हुआ, लेजर पोस्टिंग में गलती हुआ मतलब किसी एक लेजर में गलती हो गया। अगर किसी एक लेजर में गलती हुआ है मतलब डेबिट का टोटल क्रेडिट का टोटल का बैलेंस बिगड़ गया। अगर ये आपको एरर पकड़ में आ जाए पहले ही, ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले ही, तो आप क्या करेंगे? आप उस लेजर में जाएँगे और Rectification कर देंगे। उस लेजर में जितना शॉर्ट या जितना ज्यादा है उसको रेक्टिफाई करने के लिए आप उसी लेजर में एंट्री कर देंगे, खत्म बात। कोई जर्नल एंट्री पास नहीं हो पाएगा क्योंकि खाली एक साइड का सिंगल साइड एरर बोलते हैं उसको, राइट। अगर total of the debit and the total of credit का बैलेंस बिगड़ जाए, ऐसा एरर को बोलते हैं सिंगल साइडेड एरर, एक ही साइड में एरर है। अगर जर्नल एंट्री में एरर हो गया तो मतलब दोनों साइड में एरर है, राइट। सिमिलरली जब सब्सिडियरी बुक बना रहे थे और गलती सब्सिडियरी बुक में हुआ, गलती अगर सब्सिडियरी बुक में हुआ तो इसका मतलब एक तो यहां पे भी एरर है और एक यहां पे भी एरर है, तो इसका मतलब डबल साइडेड एरर हो गया, राइट। मतलब रिकॉर्डिंग में एरर है मतलब डबल साइडेड एरर है, रिकॉर्डिंग में गलती है मतलब डबल साइडेड एरर हो रहा है। और ये डबल साइडेड एरर का Rectification कैसे होता है? डबल साइडेड एरर का Rectification एक नॉर्मल सा जर्नल एंट्री पास करके हो जाता है, क्योंकि दो दो साइड में इफेक्ट है, मतलब डेबिट और क्रेडिट दोनों में गलती है, तो अपने इक्वल डेबिट इक्वल क्रेडिट को रेक्टिफाई कर सकते हैं जर्नल एंट्री पास करके। लेकिन अगर एरर हुआ है इन लेजर पोस्टिंग, मतलब सर क्या हुआ ना, लेजर पोस्टिंग के वजह से, लेजर पोस्टिंग की वजह से आपका किसी एक साइड में, एक लेजर में गलती हो गया, एक लेजर में गलती मतलब सिंगल साइडेड एरर बोलते हैं, उसके वजह से अगर आपका वो एरर पकड़ा गया ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले तो उस लेजर में जाके Rectification कर दीजिए। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस के बाद अगर आपको रेक्टिफाई करना पड़ा तो इसका मतलब आप सस्पेंस अकाउंट खोल के रखें, उस सस्पेंस अकाउंट के थ्रू Rectification एंट्री पास कर दीजिए। अब थोड़ा सा फटाफट से अपने मूव करेंगे। अपना अकाउंटिंग प्रोसेस क्या है सर, अपने ट्रांजेक्शन पढ़ते हैं, ट्रांजैक्शन को रीड करके अपने जर्नल एंट्री पास करते हैं या सब्सिडियरी बुक में रिकॉर्ड करते हैं, कोई एक ही काम करते हैं, दोनों काम नहीं करते हैं। सब्सिडियरी बुक में रिकॉर्डिंग करना मतलब क्या, तो सर कैश बुक में रिकॉर्ड कर देना, या परचेज बुक में, या सेल्स बुक में, या परचेज रिटर्न बुक में, या सेल्स रिटर्न बुक में, ठीक है। बिल्स रिसीवेबल बिल्स पेबल को हम इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि bills payable bills payable book, bills receivable book, bills payable book generally आपको कभी भी एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। और अगर ये सब में रेक्टिफ, अगर जर्नल एंट्री पास ना हो पाए देन जाता है जर्नल प्रॉपर में, राइट। तो अगर ये रिकॉर्डिंग में कोई गलती होता है ना, रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड करने में अगर गलती हो जाता है, तो रिकॉर्ड करने में अगर कुछ गलती हो जाता है तो उसको वो डबल साइडेड एरर ही होता है, क्योंकि डेबिट और क्रेडिट दोनों में इंपैक्ट पड़ जाता है, राइट। तो उसका अपने Rectification एंट्री पास कर पाते हैं आराम से, भले ही आपको एरर पहले मिल गया हो ट्रायल बैलेंस बनाने से या ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद मिला हो, सेम जर्नल एंट्री पास होता है। क्योंकि सर इस टाइप का एरर से ना ट्रायल बैलेंस में फर्क नहीं पड़ता, ट्रायल बैलेंस मैच हो रहा होता है, एरर होता है बट ट्रायल बैलेंस मैच हो रहा होता है, एंड क्योंकि ट्रायल बैलेंस मैच हो रहा होता है तो कोई सस्पेंस अकाउंट नहीं खुलता है। लेकिन सर अगर लेजर पोस्टिंग में गलती होता है तो किसी एक लेजर में गलती होता है जनरली, और किसी एक ही लेजर में गलती होना मतलब डेबिट और क्रेडिट का बैलेंस बिगड़ जाना, सिंगल साइडेड एरर। अगर ये गलती पकड़ा जाए ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले तो उस लेजर में जाइए और खाली गलती को रेक्टिफाई कर दीजिए, वहां पे लिख के टू Rectification ऑफ एरर या बाय Rectification ऑफ एरर लिख के बस जितना अमाउंट का गलती है उस लेजर में जाइए और रेक्टिफाई कर दीजिए। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस बन गया तो इसका मतलब आप जो बैलेंस बिगड़ा हुआ था उसके लिए आप सस्पेंस अकाउंट खोल दिए। अब ट्रायल बैलेंस बनने के बाद अब आपको सस्पेंस अकाउंट भी हटाना पड़ेगा, इसीलिए सस्पेंस अकाउंट के थ्रू आप जर्नल एंट्री पास कर सकते हैं, ठीक है।
Important thing is error तो हुआ है, एरर तो हुआ है, बट अपने Rectification कैसे करेंगे ये डिपेंड करता है कि आपका एरर कब पकड़ा गया, right. Identification of error is the important thing. Error तो हुआ ही है तभी तो रेक्टिफाई करने बोल रहा है, but more important thing is कि सर जो एरर पकड़ा गया वो कब पकड़ा गया, क्या वो ट्रायल बैलेंस के पहले पकड़ा गया तो एरर डिफरेंट हो गया ना ट्रीटमेंट, और अगर वो ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पकड़ा गया तो डिफरेंट हो गया ट्रीटमेंट। एंड इनफैक्ट अगर फाइनल Accounts बनाने के बाद पकड़ा गया है ना, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पकड़ा गया वो एक अलग स्टेज है, और अगर फाइनल Accounts बनाने के बाद पकड़ा गया ना तो उसमें थोड़ा सा और चेंज होता है, वो अपने बाद में लास्ट में बात करेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब error can be at any stage of the accounting process and more important thing is that error can be identified at any stage of the accounting process, right. Accounting will change according to the stage of identification. जब एरर पकड़ा गया उसके हिसाब से अपने Rectification करेंगे, अपने वेट थोड़ी करेंगे। मान लो आपको Rectification आता है, ट्रायल बैलेंस बन जाए उसके बाद अगर पक-, गलती पकड़ा जाए उसका Rectification आपको आता है, तो अगर ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले आपका कोई एरर पकड़ा जाएगा तो क्या आप वेट करोगे क्या गलत ट्रायल बैलेंस बनाने का? नहीं ना, राइट। ध्यान से समझो, अगर आपका एरर पकड़ा गया ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद तो आप वेट करोगे क्या ट्रायल बैलेंस बनाने का? आप, आप तो पहले उस तुरंत उसको रेक्टिफाई करोगे, और अगर नहीं पकड़ा गया ट्रायल बैलेंस के बाद पकड़ा गया तो क्या कर सकते हैं, ट्रायल बैलेंस के बाद रेक्टिफाई करेंगे, ठीक है। तो there are three stages of identifying the error, ध्यान से समझो। बिफोर प्रिपेयरिंग ट्रायल बैलेंस दो टाइप का एरर होता है, एक होता है सिंगल साइडेड एरर, एक होता है डबल साइडेड। अगर सिंगल साइडेड एरर है, अपने अभी देख चुके हैं ऊपर, रेक्टिफाई कैसे करें? जस्ट सिंगल साइडेड एरर का मतलब sir total of the debit and the total of credit का बैलेंस बिगड़ गया है, राइट। मतलब किसी एक लेजर में गलती है, किसी एक लेजर में गलती है तो उस लेजर में जाइए और Rectification कर दीजिए। Just post in the ledger to rectify. Double entry, double sided error है तो मतलब कोई सस्पेंस अकाउंट नहीं खुला होगा। अगर डबल साइडेड एरर है तो मतलब किसी दो अकाउंट में एरर है, डेबिट और क्रेडिट का इक्वल एरर है, तो सिंपल सा वो नॉर्मल सा जर्नल एंट्री पास हो सकेगा। तो डबल साइडेड एरर चाहे ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पकड़ा जाए, ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पकड़ा गया पर डबल साइडेड है, मतलब डेबिट और क्रेडिट दोनों में कुछ गलती है, और चाहे आफ्टर ट्रायल बैलेंस हो, राइट। ध्यान से देखो, इसमें हम पहले डबल साइडेड लिख रहे हैं, राइट। ये दोनों का ट्रीटमेंट एग्जैक्टली सेम होगा। अगर डबल साइडेड एरर है मतलब क्या तो जर्नल एंट्री में मिस्टेक हो गया या सब्सिडियरी बुक में एंटर करते समय, रिकॉर्ड करते समय एरर हो गया, तो ये एरर किस टाइप का हुआ? ये एरर हुआ सर डबल साइडेड एरर, मतलब डेबिट और क्रेडिट दोनों में कुछ कुछ गलती है, अमाउंट का और सस्पेंस अकाउंट नहीं खुला होगा, राइट। अब उस टाइप का एरर, उस टाइप का गलती, चाहे आपको ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पता चले या ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पता चले, नॉर्मल एक जर्नल एंट्री पास होगा, just pass the rectification entry. But अगर सिंगल साइडेड एरर जो आपको ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पता चल रहा था तो आप खाली लेजर में जाके रेक्टिफाई कर दे रहे थे, अगर ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पता चलेगा सिंगल साइडेड एरर, तो आप कैसे रेक्टिफाई करोगे? अपने ऊपर देख चुके हैं ऑलरेडी, राइट। अगर सिंगल साइडेड एरर आपको ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पता चलेगा, that means rectification entry passed through suspense account, right. चलो आफ्टर फाइनल Accounts वाला बात अपने थोड़ा बाद में करेंगे, राइट। जनरली कुछ कुछ स्कूल्स में ना ये सिलेबस से हटवा भी दिया जाता है, बट नेवर माइंड, अपने एक बार ये वाला डिस्कशन को पहले कंप्लीट करते हैं, उसके बाद आफ्टर फाइनल अकाउंट में एक छोटा सा एडजस्टमेंट है, बहुत छोटा सा एडजस्टमेंट है, कोई हाथी घोड़ा नहीं है, बहुत छोटा सा बात है, वो अपने बाद में बात करेंगे। ओके, यहां तक का बात I hope आप लोगों को क्लियर है, because अपने ऊपर में इसी चीज का बहुत डिटेल्ड डिस्कशन, पूरा फ्लो वगैरह बता के अपने कर चुके हैं डिस्कशन। अब देखो एरर बहुत प्रकार के होते हैं, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। हम आप लोग को जो अभी तक एरर बताए थे ना, बहुत simple simple basic basic error हुआ था, बट अभी आपको यहां पर बताएंगे, देखो कितना कितना तरह का बेमतलब वाला एरर होता है और वो सारा एरर का डिस्कशन करेंगे। आप लोग को मेरे साथ साथ चलना पड़ेगा, है ना, बहुत carefully. This discussion is actually important because अभी तक हम आपको फंडा कॉन्सेप्ट बताएं, आपको बेस बता दिए, exactly I have laid the foundation for this chapter, right, flow बता के। बट अब आपका दिमाग आपको खोलना पड़ेगा, because error का क्या सीमा पार एरर होता है, कैसा कैसा एरर होता है, वो अब आपको दिमाग यहां पे लगाना पड़ेगा। अलग-अलग टाइप का एरर होगा, तो अब आपको पिक्चर क्लियर दिखना चाहिए जो अपने ऊपर डिस्कशन किए हैं, वो पिक्चर क्लियर दिखेगा तो आप इजीली देख पाओगे कि अच्छा यहां पे ये एरर हुआ, ये एरर हुआ, इसका मतलब ट्रायल बैलेंस में ये फर्क पड़ा होगा। इस तरह से आप सोच पाओगे, राइट।
देखो एरर ऑफ ओमिशन का मतलब ये होता है कि कुछ करना था नहीं किए। ओमिट का मतलब नहीं करना, ओमिट कर देना, नहीं करना, करना था इसका मतलब कुछ करना था और नहीं किए, तो ये गलती है कि नहीं है? ये गलती है। अरे Golu started business with cash rupees ten thousand, ये एक ट्रांजैक्शन है, इसको रिकॉर्ड करना था, रिकॉर्ड ही नहीं किए। अरे रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे तो ये गलती है ना, ये एरर है ना। आपका कभी Accounts करेक्ट बन पाएगा क्या? कभी statement of profit and loss और बैलेंस शीट कभी भी करेक्ट बन पाएगा क्या? कुछ करना था नहीं किए तो वो एक एरर है, ठीक है। अब कुछ करना था नहीं किए में क्या क्या हो सकता है सोचो सर, एकदम प्लीज मेरे साथ में आराम से। अभी ऊपर पिक्चर अपने देख चुके हैं, वो पिक्चर को देखते हुए सोचो क्या होगा। सर जर्नल एंट्री पास करना था, जर्नल एंट्री पास नहीं किए, जर्नल एंट्री अगर पास नहीं किए, अगर जर्नल एंट्री पास नहीं किए इसका मतलब ना तो डेबिट किए ना क्रेडिट किए, राइट। इसका मतलब चलो वापस से, परचेज बुक में रिकॉर्ड करना था नहीं किए, राइट। अपने अभी ऊपर परचेज बुक में लिखे थे ना श्याम्स अकाउंट फाइव थाउजेंड, वो लिखना था नहीं लिखे। अगर नहीं लिखे मतलब ना तो परचेज अकाउंट में आया, परचेज अकाउंट के टोटल में भी नहीं जाएगा, ना तो परचेज अकाउंट जो डेबिट होना चाहिए था ना तो वो हुआ, और ना श्याम अकाउंट जो क्रेडिट होना था वो भी नहीं हुआ। ध्यान से समझो, मतलब अगर रिकॉर्डिंग में ओमिट हो गया, कुछ रिकॉर्ड करना था रिकॉर्ड नहीं किए, कुछ जर्नल एंट्री पास करना था नहीं किए, कुछ सब्सिडियरी बुक में एंटर करना था नहीं किए, मतलब अगर रिकॉर्डिंग में एरर ऑफ ओमिशन है, मतलब करना था नहीं किए रिकॉर्डिंग, इसका मतलब डबल साइडेड एरर है, और डबल साइडेड एरर है तो अपने को पता है सर Rectification कैसे करना है। डबल साइडेड एरर है तो नॉर्मल Rectification एंट्री पास कर दो, जिसको डेबिट करना था उसको डेबिट कर दो, जिसको क्रेडिट करना था क्रेडिट कर दो, एरर ऑफ ओमिशन, राइट। मतलब ट्रायल बैलेंस तो मैच हो रहा होगा सर, ट्रायल बैलेंस में क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि आपका एरर जो है ना वो डेबिट और क्रेडिट दोनों में इक्वल अमाउंट का हुआ है, आप रिकॉर्डिंग ही नहीं किए, दस हजार डेबिट भी नहीं किए, दस हजार क्रेडिट भी नहीं किए, पांच हजार डेबिट भी नहीं किए, पांच हजार क्रेडिट भी नहीं किए, तो total of the debit and the total of credit तो मैच हो ही रहा है, लेकिन एरर तो है। अब एरर को रेक्टिफाई करना है तो जिसको डेबिट करना था कर दीजिए, जिसको क्रेडिट करना था कर दीजिए, राइट, सिंपल, कोई ट्रायल बैलेंस में एरर नहीं आएगा। लेकिन मान लो रिकॉर्डिंग में एरर में आपको शाम के अकाउंट में पांच हजार लिखना था, लिखना ही भूल गए, छोड़ दिए, मतलब एरर ऑफ ओमिशन तो है, कुछ करना था नहीं किए, बट पोस्टिंग, लेजर पोस्टिंग नहीं किए, करना था नहीं किए क्या, क्लासिफाइंग, करना था नहीं किए क्या, लेजर पोस्टिंग, करना था नहीं किए क्या, श्याम्स अकाउंट में जो पांच हजार लिखना था वो नहीं लिखे। इस टाइप का एरर के वजह से सर डेबिट वाला साइड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, क्रेडिट वाला साइड में प्रॉब्लम हो गया। ये एक सिंगल साइडेड एरर है जिसके वजह से ट्रायल बैलेंस में मिसमैच हो रहा होगा, और ट्रायल बैलेंस में मिसमैच हो रहा होगा तो ट्रायल बैलेंस में सस्पेंस अकाउंट आएगा, और इसका जो Rectification एंट्री पास करेंगे वो सस्पेंस अकाउंट के थ्रू करेंगे।
देख लो यही लिखा हुआ है, एरर ऑफ omission, omitting an entry completely from the subsidiary book और जर्नल एंट्री समझ लो, और journal, trial balance will still match, trial balance तो मैच करेगा ही, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, है ना। तो इसका Rectification अपने को पता है सर, सिंपल है एकदम। ओमिटिंग, अब दूसरा देखो एरर ऑफ ओमिशन में दूसरा point, omitting to post the ledger account from subsidiary book या journal entry, right. Journal entry से भी लेजर्स में लेके जाना पड़ता है और सब्सिडियरी बुक्स में भी अभी अपने देखे सब्सिडियरी बुक से भी लेजर में लेके जाना पड़ता है। तो किसी एक लेजर में नहीं लेके गए, किसी एक लेजर में नहीं लेके गए, इसका मतलब सर डेबिट क्रेडिट का बैलेंस बिगड़ गया, सिंगल साइडेड एरर है, trial balance will not match. Okay, error of commission, commission का मतलब करे तो है, कमिट कर दिए, कुछ गलत कर दिए। एरर ऑफ कमीशन मतलब करना था, कुछ था करने को, करना था, रिकॉर्ड करना था या पोस्टिंग करना था, कर भी दिए बट गलत कर दिए। अपने जो एग्जांपल लिए ना वो दोनों का दोनों एरर, एरर ऑफ कमीशन था। कैश टू कैपिटल दस हजार की जगह एक हजार लिखना, मतलब एंट्री करना था, एंट्री किए बट सर गलत कर दिए, दस हजार की जगह एक हजार लिख दिए, राइट। श्याम अकाउंट में, श्याम अकाउंट में अपने को पांच हजार लिखना था, गलती से चार हजार लिख लिए, मतलब करना था किए बट गलत किए, तो एरर ऑफ कमीशन हो गया। एरर ऑफ कमीशन का कोई लिमिटेशन नहीं है, बहुत तरह का एरर ऑफ कमीशन हो सकता है, है ना। अरे नहीं करता तो अच्छा था, कर दिया और गलत कर दिया वो ज्यादा परेशानी है। देखो एरर ऑफ कमीशन कैसा कैसा होता है, writing the wrong amount in the subsidiary book, ध्यान से देखो, सब्सिडियरी बुक में गलत अमाउंट लिखना, इसका मतलब रिकॉर्डिंग गलत हो गया सर। याद करो परचेज बुक में, परचेज बुक में जो अपने अभी अभी बनाए उसमें श्याम्स अकाउंट अपने पांच हजार लिखना था, बट अपने गलती से श्याम्स अकाउंट अगर चार हजार लिख लिए, इसका मतलब सर परचेज का, परचेज बुक का टोटल भी गलत आया जो कि परचेज अकाउंट में गलत गया, और श्याम्स अकाउंट का जो लेजर में गया वो भी गलत गया, राइट। मतलब डेबिट में भी हजार रुपया कमती गया और क्रेडिट में भी हजार रुपया कमती गया। रिकॉर्डिंग में गलती का मतलब सर रिकॉर्डिंग में आप अमाउंट गलत लिखे, मतलब रिकॉर्ड करते वक्त अगर आप अमाउंट गलत लिखे तो डेबिट और क्रेडिट दोनों में इक्वल अमाउंट का डिफरेंस हो गया और ट्रायल बैलेंस मैच होगा सर। ट्रायल बैलेंस को कोई फर्क नहीं पड़ता इस टाइप का एरर से, बिकॉज डेबिट में भी एरर है, क्रेडिट में भी एरर है। तो अपने को सिंपली एक नॉर्मल जर्नल एंट्री पास करना पड़ेगा जिसमें ट्रायल बैलेंस तो मैच हो रहा होगा, कोई सस्पेंस अकाउंट तो आएगा नहीं, नॉर्मल अपने को बस एक trial balance will still match, तो अपने को बस एक जर्नल एंट्री पास करना पड़ेगा। लेकिन अपने सेकंड वाला posting the amount in the अच्छा अच्छा चलो ये दूसरा वाला एरर है, डिस्कस कर रहे हैं, सुनो सुनना। अपने ऊपर एग्जांपल लिए परचेज बुक का, परचेज बुक में श्याम्स अकाउंट 5000 था, ठीक है, 5000 ही लिखे, बट वहाँ पर ना श्याम्स अकाउंट की जगह, मान लो श्याम अकाउंट की जगह गलती से राम अकाउंट लिख दिए, श्याम अकाउंट की जगह गलती से राम अकाउंट लिख दिए, मतलब परचेज बुक का टोटल जो है वो 8000 ही रहा और वो 8000 गया परचेज अकाउंट में, करेक्ट। और जो श्याम अकाउंट में जाना चाहिए था 5000 क्रेडिट साइड में, वो श्याम अकाउंट में नहीं जाके कहां गया, राम अकाउंट में गया। तो total of the debit and the total of credit में कोई डिफरेंस नहीं आया, total of the debit and the total of credit तो अभी भी मैच कर रहा है। बस क्या हुआ, गलती क्या हुआ सर, हम लोग को श्याम का अकाउंट को, हम लोग के, हम लोग को श्याम के अकाउंट को क्रेडिट करना था 5000, वो नहीं हो पाया, और राम का अकाउंट को क्रेडिट नहीं करना था, राम के अकाउंट को क्रेडिट नहीं करना था 5000 से, बट राम का अकाउंट जल-, गलती से क्रेडिट हो गया। क्योंकि एरर कहां था, एरर था रिकॉर्डिंग में, प्लीज ध्यान देना, एरर था रिकॉर्डिंग में। एरर रिकॉर्डिंग में क्या गलती हुआ, श्याम अकाउंट के जगह राम अकाउंट लिख दिए, बस नाम गलत हो गया। या फिर ऐसे मान लो, वापिस से इसको रिफ्रेज कर रहे हैं, इसी बात को रिफ्रेज कर रहे हैं, प्लीज सुनना। हम लोग परचेज बुक में सही नाम लिखे हैं, परचेज बुक में श्याम ही लिखे हैं 5000, लेकिन वहाँ से जब पोस्टिंग की है ना तो गलती से श्याम अकाउंट की जगह राम अकाउंट में ले गए। इस एरर को समझो, राइट। हम लोग परचेज बुक बनाए, परचेज बुक में श्याम अकाउंट 5000 जो लिखना था वो लिखे, एकदम करेक्ट लिखे, रिकॉर्डिंग में कोई गलती नहीं था। फिर हम लोग को लेजर में लेके जाना पड़ता है, तो परचेज बुक का टोटल को हम लोग एकदम करेक्टली परचेज बुक में ले गए। फिर जो श्याम अकाउंट के 5000 क्रेडिट साइड में जाना चाहिए था वो श्याम अकाउंट के जगह राम अकाउंट में क्रेडिट हो गया। लेकिन क्रेडिट तो हो गया, ट्रायल बैलेंस में तो जाएगा वहाँ से, ट्रायल बैलेंस का तो total debit and the total credit match होगा ही। लेकिन गलती क्या हुआ सर, श्याम अकाउंट को क्रेडिट करना चाहिए था आपको 5000, उसको तो आप क्रेडिट नहीं किए, श्याम अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा, राम अकाउंट को क्रेडिट नहीं करना था, जबरदस्ती क्रेडिट कर दिए 5000, उसको डेबिट करिए। तो Ram account debit to Shyam account, Ram's account debit to Shyam's account. Agree please guys, please agree. Sir ये बात भी हम लोग को समझ में आ गया। Posting an amount in the wrong account, posting में गलती है, पोस्टिंग मतलब लेजर, राइट, रिकॉर्डिंग मतलब जर्नल, रिकॉर्डिंग मतलब सब्सिडियरी बुक, पोस्टिंग मतलब ledger. Posting an amount in the wrong account but on the correct side. Correct side मतलब श्याम अकाउंट के क्रेडिट साइड में लेके जाना था, श्याम अकाउंट के क्रेडिट साइड में नहीं जाके राम अकाउंट के क्रेडिट साइड में गया, मतलब करेक्ट साइड में गया।
राइट। तो इसके वजह से भी trial balance will match, journal entry will be Ram account debit to Shyam account, जो डिस्कस किए, आई होप आप लोग अग्री कर रहे हो। अब एक एक करके सुनो। Wrong casting of subsidiary book, purchase book का टोटल आ रहा था 8000, हम लोग श्याम अकाउंट जो लिखना था 5000 करेक्ट लिखे हैं, हम लोग को राहुल अकाउंट में जो 3000 लिखना था करेक्ट लिखे हैं, राइट। 5 और 3 8000 टोटल होता है ना, वो गलती हो गया, ध्यान से समझना। हम लोग का रिकॉर्डिंग करेक्ट है, हम लोग का रिकॉर्डिंग करेक्ट है, रिकॉर्डिंग मतलब टू श्याम्स अकाउंट 5000, राहुल अकाउंट 3000, फिर रिकॉर्डिंग करेक्ट हुआ, फिर जो टोटल करके 8000 लेके आना था और 8000 को लेके जाना था परचेज अकाउंट में, उसमें गलती हो गया। उसमें क्या हुआ, टोटल करते समय गलत हो गया। टोटल हम लोग 8000 की जगह, प्लीज टोटल 8000 की जगह हम लोग गलती से टोटलिंग कर दिए 7000। एरर, एरर क्या हुआ, एरर टोटल करने में हुआ, राइट। ये एरर ऑफ रिकॉर्डिंग नहीं है, रिकॉर्ड तो करेक्ट ही हुआ, लेकिन टोटल करने में एरर हो गया। इस टोटल का इंपैक्ट सोचो, इंपैक्ट क्या हुआ सर, वो जो टोटल गलत हुआ ना, वो गलत वाला टोटल चला गया परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में। तो एरर जो हुआ है वो खाली परचेज अकाउंट में हुआ है, क्योंकि सर रिकॉर्ड जो किए थे ना श्याम अकाउंट, वो तो 5000 ही किए, और श्याम के अकाउंट में क्रेडिट 5000 जाना चाहिए था, 5000 ही गया। राहुल के अकाउंट में 3000 जाना चाहिए था, 3000 चला गया। परचेज अकाउंट का टोटल 8000 आना चाहिए था और 8000 जाना चाहिए था परचेज बुक में, अ, परचेज अकाउंट में, लेकिन वो गलती से टोटल आप गलत कर दिए थे, वो टोटल आप 8000 की जगह 7000 कर दिए थे। तो ये 7000 जो टोटल हुआ वो गया परचेज अकाउंट में। तो मतलब अभी जो एरर हुआ वो कहां हुआ एरर, वो सिर्फ परचेज अकाउंट का डेबिट में गलती हुआ है और कहीं कोई गलती नहीं हुआ। ये सिंगल साइडेड एरर है, इसके वजह से ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा होगा, total of the debit and the total of credit match नहीं हो रहा होगा। अगर एरर अपने को ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले पकड़ा जाए तो अपने परचेज अकाउंट में लिखेंगे टू Rectification of Error 1000, लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पकड़ा जाए तो ट्रायल बैलेंस जब अपने बनाए तो अपने सस्पेंस अकाउंट में लिख दिए होंगे डेबिट साइड में, सस्पेंस अकाउंट डेबिट में लिख दिए होंगे 1000 ट्रायल बैलेंस को मैच कराने के लिए। तो अपने को Rectification एंट्री पास करना पड़ेगा। परचेज अकाउंट जो कमती डेबिट हुआ हुआ उसको और डेबिट करो, purchase account debit 1000 to suspense account 1000, purchase account debit 1000 to suspense account 1000। Agree करो please. Wrong casting, casting word का मतलब होता है, casting means totalling, right. Manvi, Garima please agree करना, बाकी लोग फटाफट प्लीज अग्री कर जाना एक बार कि हाँ सर समझ में आ गया, करेक्ट है।
नेक्स्ट क्या बोल रहा है, posting the wrong amount in the ledger, ये आपने डिस्कस किए थे। रिकॉर्डिंग करेक्ट है, गलती किसमें है, पोस्टिंग में है, एरर ऑफ पोस्टिंग में गलती है। क्या हुआ सर, रिकॉर्डिंग जो करना था ना, श्याम अकाउंट 5000, परचेज बुक में श्याम अकाउंट 5000, वो हम लोग करेक्ट लिखे हैं, एकदम करेक्ट लिखे हैं। फिर पोस्टिंग करते वक्त अमाउंट गलती से 4000 लिख दिए, ये भी सिंगल साइडेड एरर है, क्योंकि सर परचेज बुक का टोटल तो करेक्ट आ रहा होगा, परचेज अकाउंट में कोई एरर नहीं है, श्याम अकाउंट का रिकॉर्डिंग करेक्ट था क्योंकि, लेकिन श्याम अकाउंट का जब लेजर पोस्टिंग किए तो अमाउंट गलती से 5000 की जगह 4000 लिख दिए, खाली श्याम अकाउंट एक लेजर में गलती है, क्रेडिट 5000 होना चाहिए था, हो गया 4000। ये भी सिंगल साइडेड एरर है सर, इसको भी अपने को सस्पेंस अकाउंट के थ्रू जर्नल एंट्री पास करना पड़ेगा अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है और उसके बाद अपने को एरर पता चला है। अगर ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले ही अगर एरर पता चल गया तो खाली श्याम अकाउंट में जाके बाय Rectification of Error 1000 लिख देंगे, है ना। Posting the wrong amount in the ledger, okay, posting an amount on the wrong side, imagine, बाप रे बहुत डेंजरस मिस्टेक है ये, बाप रे वाला कुछ नहीं है, बहुत ज्यादा इजी है, ठीक है ना। आप लोग अगर ये पिक्चर देख पा रहे हो तो आप लोग के लिए मजाक है। क्या हुआ, श्याम अकाउंट 5000, रिकॉर्डिंग बिल्कुल करेक्ट, रिकॉर्डिंग बिल्कुल करेक्ट, श्याम अकाउंट को 5000 को उठाना था, 5000 ही उठाए, कहां लेके जाना था, श्याम अकाउंट के क्रेडिट साइड में लेके जाना था, गलती से श्याम अकाउंट के क्रेडिट साइड में 5000 लेके जाना था, गलती से श्याम अकाउंट के डेबिट साइड में ले गए, गलती से रॉन्ग साइड। एरर का तो कोई परिभाषा नहीं है ना, एरर का तो लिमिटेशन नहीं है कि कैसा कैसा एरर हो सकता है, राइट। देख लो कैसा कैसा एरर हो रहा है, सब कुछ करेक्ट किया, श्याम अकाउंट का रिकॉर्डिंग भी करेक्ट किया, परचेज बुक का टोटलिंग भी करेक्ट किया, परचेज का करेक्ट टोटल को, परचेज बुक का टोटल को परचेज अकाउंट में लेके गया, सब कुछ करेक्ट किया। परचेज अकाउंट का 5000 को पिक करना था, पिक भी करेक्ट किया, अमाउंट भी करेक्ट पिक किया, श्याम अकाउंट भी करेक्ट पिक किया, अमाउंट और अकाउंट दोनों करेक्ट पिक किया, फिर लेके जाना था क्रेडिट साइड में, गलती से ले गया डेबिट साइड में, बस ये एरर है। अब इसका इंपैक्ट सोचो, इंपैक्ट सोचो सर, क्रेडिट साइड में 5000 जाना था, गया नहीं, मतलब क्रेडिट साइड 5000 से कमती हो गया, क्रेडिट साइड 5000 से कम हो गया, और डेबिट साइड में 5000 नहीं जाना चाहिए था, डेबिट साइड में 5000 नहीं जाना चाहिए था, डेबिट साइड में एक्स्ट्रा जबरदस्ती का 5000 लिख दिया। एक तो क्रेडिट में 5000 लिखना चाहिए था, नहीं लिखा, वहां पे क्रेडिट शॉर्ट हो गया। डेबिट साइड में जो नहीं लिखना चाहिए था 5000 वो भी लिख दिया, इसका मतलब क्रेडिट और शॉर्ट हो गया, credit side is short by कितना, 10,000। क्रेडिट साइड में जो बैलेंस दिखा रहा है कमती कितना, 10,000। क्रेडिट साइड में जो अपने को सस्पेंस अकाउंट लिखना पड़ेगा कितना, 10,000।
इसको रेक्टिफाई करने के लिए अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका और उसके बाद अपने को एरर पकड़ में आया तो क्या करेंगे? सस्पेंस अकाउंट का जो क्रेडिट बैलेंस दिख रहा है दस हजार, सस्पेंस अकाउंट को डेबिट करो सर दस हजार, और to Shyam's account, to Shyam's account कितना दस हजार। क्यों सर? क्योंकि एक तो वो डेबिट हुआ हुआ है पांच हजार गलती से, उस पांच हजार को डेबिट को कम करने के लिए क्रेडिट करो पांच हजार, और एक क्रेडिट होना चाहिए था पांच हजार, उसके लिए भी क्रेडिट करो पांच हजार। तो टोटल श्याम का account, total Shyam's account should be credited by ten thousand, then the rectification will be complete. Trial balance के बाद अगर ये एरर पकड़ा जाता है तो journal entry will be suspense account debit to Shyam's account ten thousand. Right? Can you see the picture एकदम क्लियरली? सर अगर गलत अम-, गलत साइड में लिख दिया ना, रॉन्ग साइड का मतलब, रॉन्ग साइड का मतलब एरर ऑफ डबल अमाउंट। ये वाला अग्रीड है क्या सबको ही, है ना? अगर रॉन्ग साइड में पोस्टिंग कर दिया, एक तो क्रेडिट होना चाहिए था नहीं किया, वो पांच हजार को पहले ठीक करने के लिए क्रेडिट करो पांच हजार, डेबिट नहीं करना चाहिए था जबरदस्ती डेबिट कर दिया, उसको ठीक करने के लिए और क्रेडिट करो पांच हजार, तो टोटल क्रेडिट करना पड़ेगा दस हजार, तब Rectification होगा। अब यहां पर एक चीज मान लो, यही वाला एरर है, डिट्टो सेम एरर है, बट एरर पकड़ा गया, एरर पकड़ा गया before preparing trial balance, before preparing trial balance. तो क्या करेंगे, ट्रायल बैलेंस तो बना नहीं है, एरर कहां पर है, खाली श्याम के अकाउंट में है, श्याम्स अकाउंट में जाएंगे और क्रेडिट साइड में लिखेंगे बाई Rectification of Error कितना, दस हजार, तब वो करेक्ट होगा। अग्री कर देना एक बार please guys, everyone please agree. ठीक है, अभी नेक्स्ट सुनो, wrong balancing of an account. Wrong balancing का मतलब परचेज अकाउंट का एग्जांपल लेते हैं। परचेज अकाउंट में अपना एग्जांपल में परचेज अकाउंट में परचेज बुक का टोटल आया था आठ हजार और कैश बुक से आया था कैश परचेज दो हजार, तो टोटल कैश बुक का डेबिट साइड में अपने को मिला था फिगर दस हजार।
राइट। लेकिन उसका बाई बैलेंस कैरिड डाउन जब किया ना तो टोटलिंग गलत कर दिया, राइट, बैलेंसिंग मान लो गलत कर दिया। बैलेंसिंग क्या किया, दस हजार करना चाहिए था, गलती से बैलेंसिंग मान लो गलती से बैलेंसिंग कर दिया ग्यारह हजार, इलेवन थाउजेंड। प्लीज बहुत ध्यान से, परचेज अकाउंट जो लेजर है, परचेज अकाउंट जो लेजर है, लेजर बैलेंसिंग कर रहा था तो परचेज अकाउंट लेजर में आठ हजार आया था परचेज बुक से, क्रेडिट परचेजेस श्याम और राहुल का पांच और तीन, आठ हजार, और कैश परचेज कैश बुक से आया था दो हजार, आठ और दो दस हजार का टोटल हो रहा था परचेज बुक का। बट जब परचेज अकाउंट का, अ, टोटल परचेज अकाउंट का टोटल हो रहा था दस हजार, बट परचेज अकाउंट का जब बैलेंसिंग किया तो बाई बैलेंस कैरिड डाउन जो लिखा वो गलती से ग्यारह हजार लिख दिया, गलती से ग्यारह हजार लिख दिया। ट्रायल बैलेंस में उठ के डेबिट साइड में, ट्रायल बैलेंस में डेबिट साइड में परचेज अकाउंट दिख रहा है ग्यारह हजार, बाकी और कोई एरर नहीं है, बाकी सब कुछ सही है। क्या ट्रायल बैलेंस मैच होगा? सर ऑब्वियसली नहीं होगा, क्योंकि आप जो एरर कर रहे हैं ना वो खाली डेबिट साइड में आप हजार रुपया बढ़ा दिए बिना मतलब का। डेबिट साइड में आप बिना मतलब का परचेज अकाउंट को एक हजार ज्यादा दिखा रहे हैं, क्रेडिट साइड में कोई एरर है नहीं, इसके वजह से ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा होगा और आपको सस्पेंस अकाउंट लिखना पड़ गया। बताओ सस्पेंस अकाउंट कौन सा साइड लिखना पड़ गया? सर डेबिट साइड में आप टोटल ज्यादा कर रहे हैं, एक, एक हजार ज्यादा है क्योंकि परचेज का बैलेंस ज्यादा है, तो परचेज हम लोग डेबिट साइड में लिख रहे हैं ट्रायल बैलेंस में, डेबिट कॉलम में, तो हम लोग का डेबिट एक हजार से ज्यादा दिख रहा है। हम लोग को ट्रायल बैलेंस को मैच कराने के लिए सस्पेंस लिखना पड़ गया क्रेडिट में, हम लोग को सस्पेंस लिखना पड़ गया क्रेडिट में। सस्पेंस अगर हम लोग को क्रेडिट में लिखना पड़ गया का मतलब अब, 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 अब हम लोग को ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद ये एरर पकड़ में आया। ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद अगर ये एरर पकड़ में आया तो क्या करेंगे सर? सस्पेंस जो जबरदस्ती का क्रेडिट करके रखे हैं उसको डेबिट करिए, और परचेज जो जबरदस्ती एक हजार से बढ़ा हुआ है, डेबिट हुआ हुआ है, उसको कमती करिए, क्रेडिट करिए। Suspense account debit to purchase account, suspense account debit to purchase account one thousand and it will be rectified. मान लो ये वाला एरर ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पकड़ा जाता, तो इसका मतलब ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले पकड़ा गया तो एरर सिंगल साइडेड एरर है। सिंगल साइडेड एरर को कहां रेक्टिफाई करते हैं? Before preparing trial balance ledger में ही जाके करते हैं। तो परचेज अकाउंट में गए, परचेज अकाउंट में ग्यारह हजार दिख रहा है यहां पर बैलेंस कैरिड डाउन, और यहां पर एक्चुअल में अपने को दिख रहा है दस हजार ही, राइट। तो अपने बैलेंस को कम करने के लिए लेजर में ही अपने, राइट, अपने लेजर में ही क्रेडिट साइड में लिख देंगे बाई Rectification of Error वन थाउजेंड, और अपना जो बैलेंस कैरिड डाउन आएगा वो अपने आप दस हजार हो जाएगा। ओके।
एक टेस्ट है फटाफट से। Error of posting may और may not affect the agreement of trial balance, है ना। ट्रायल बैलेंस हो सकता है अग्री करे या ना करे। अग्री का मतलब मैच, टैलिंग या मैचिंग। अग्रीइंग का मतलब टैलिंग या matching. Situation 1, account to which the posting was made correct है, श्याम अकाउंट में जाना चाहिए था, श्याम अकाउंट में गया है। डेबिट और क्रेडिट साइड में करेक्ट गया है, ये भी करेक्ट है। अमाउंट भी करेक्ट, अमाउंट रॉन्ग है, ध्यान देना। बताओ क्या होगा? मतलब श्याम अकाउंट में गया, क्रेडिट साइड में गया, 5000 की जगह 4000 गया, इसका मतलब सिंगल साइडेड एरर हो गया। Whether affects the agreement of trial balance, yes it affects. ध्यान से समझो, yes means single sided error, rectification through suspense account, no means double sided error, no suspense. Account to which the posting was made, Shyam account में जाना चाहिए था, श्याम अकाउंट में गया, क्रेडिट साइड में जाना चाहिए था, गलती से गया कहां? डेबिट साइड में। Amount with which the posting was made, वो भी करेक्ट है, राइट। हुआ क्या, श्याम अकाउंट में जाना चाहिए था, श्याम अकाउंट में गया, अमाउंट भी करेक्ट गया, 5000 जाना चाहिए था, 5000 ही गया, लेकिन जाना चाहिए था क्रेडिट साइड में, गलती से रॉन्ग साइड में चला गया, रॉन्ग साइड में चला गया। ट्रायल बैलेंस मैच होगा? जी नहीं, मैच नहीं होगा। ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करेगा? हाँ करेगा। देखो, whether affects the agreement of trial balance, yes it affects the agreement of trial balance. Guys एक बार प्लीज अग्री करो, यहां तक का बात क्लियर है क्या? अगर हम यस बोल रहे हैं मतलब ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा है, it impacts trial balance, trial balance में असर पड़ रहा है। क्वेश्चन अपने से पूछा क्या ट्रायल बैलेंस में फर्क पड़ रहा है, तो I am saying yes, trial balance में फर्क पड़ रहा है। ट्रायल बैलेंस में फर्क पड़ रहा है मतलब सस्पेंस अकाउंट खुल रहा है, और जो Rectification होगा वो थ्रू सस्पेंस अकाउंट होगा। नेक्स्ट नंबर 3 देखो, श्याम अकाउंट में गया करेक्ट, गलत साइड में चला गया और अमाउंट भी गलत चला गया। अरे बाप रे, तो बहुत भयानक मिस्टेक हो गया। एक तो क्रेडिट में जाना चाहिए था, गलती से डेबिट में चला गया। दूसरा पांच हजार की जगह चार हजार चला गया। ठीक है, इस एरर को आप लोग समझ गए हो। श्याम अकाउंट का रिकॉर्डिंग करेक्ट है, पांच हजार का करेक्ट है। श्याम अकाउंट में जाना चाहिए था, श्याम अकाउंट में गया, लेकिन क्रेडिट साइड की जगह डेबिट में गया, पहला बात, और पांच हजार की जगह चार हजार गया। बताओ इसको रेक्टिफाई कैसे करेंगे? सस्पेंस अकाउंट खुला होगा nine thousand, are you able to see the nine thousand? Sir एक तो पांच हजार से क्रेडिट करना चाहिए था, नहीं हुआ, डेबिट नहीं करना था चार हजार से, चार हजार से डेबिट कर दिया। मतलब अब रेक्टिफाई करने के लिए श्याम अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा कितना? नाइन थाउजेंड। इसका मतलब सर सस्पेंस खुला होगा नाइन थाउजेंड का, तो suspense account debit to Shyam's account nine thousand, right. तो इसमें सस्पेंस अकाउंट आएगा क्योंकि ट्रायल बैलेंस पर असर पड़ा है। ट्रायल बैलेंस पे असर पड़ा है क्या? यस सर, इसमें भी फर्क पड़ा है ट्रायल बैलेंस में, yes. Next, account to which the posting was done, account ही गलत है, गलती से राम अकाउंट में चला गया, श्याम की जगह राम में चला गया। ठीक है, श्याम अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए था, श्याम अकाउंट में नहीं क्रेडिट होके राम अकाउंट में हो गया। साइड करेक्ट है, देखो क्रेडिट साइड का क्रेडिट साइड ही है और अमाउंट भी पांच हजार का पांच हजार ही है। इसका मतलब ट्रायल बैलेंस मैच होगा। It does not affect trial balance. Does it affect the agreement of trial balance? No, it does not affect the agreement of trial balance. Uh, which one do you want me to explain once again? एक बार फिर से बोलो कौन सा वाला वापस से रिपीट करें। वन टू थ्री फोर, फटाफट से बोल देना कौन सा वाला। ओके, नेक्स्ट कर रहे हैं अपने फाइव। सुनो, अकाउंट जो पिक किया वो गलत किया, श्याम की जगह राम हो गया। ठीक है, वहां तक तो सर कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि, अ, खाली लेजर चेंज हो रहा है, डेबिट या क्रेडिट का टोटल में कोई फर्क अभी तक नहीं पड़ा। आगे देखते हैं, फिर बोल रहा है क्रेडिट साइड में जाना चाहिए था, हाँ क्रेडिट साइड में ही गया, लेकिन अमाउंट गलत चला गया। अमाउंट अगर गलत चला गया, पांच हजार की जगह चार हजार अगर क्रेडिट हो गया या पांच हजार की जगह अगर छह हजार क्रेडिट हो गया, तब डेबिट क्रेडिट का संतुलन बिगड़ गया। डेबिट क्रेडिट का अगर संतुलन बिगड़ गया मतलब सर ट्रायल बैलेंस मैच नहीं होगा, ये ट्रायल बैलेंस को इंपैक्ट करेगा। यस।
थर्ड वन रिपीट कर दें, सुनो ये वाला सुन लो वापस से, क्या बोल रहा है इसमें, बोल रहा है अकाउंट मतलब श्याम अकाउंट ही यूज हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर साइड गलत हो गया, साइड गलत मतलब बस यही तो बवंडर हो गया। क्या हुआ सर, श्याम अकाउंट में जाना चाहिए था, श्याम अकाउंट में गया है, लेकिन जाना चाहिए था क्रेडिट साइड में, गलती से चला गया डेबिट साइड में, ठीक है, एक तो वो गलती हो गया। दूसरा सर अमाउंट, देखो अमाउंट जाना चाहिए था पांच हजार, हो गया गलती से चार हजार, मतलब गलत, गलत है, एरर है, चार हजार, राइट। एक तो क्रेडिट की जगह डेबिट, दूसरा पांच हजार की जगह चार हजार, दो दो गलत है, दो दो एरर है, राइट। क्रॉस का मतलब दो दो एरर, क्रॉस मतलब एरर। सर इसमें एरर क्या हुआ, एक तो श्याम अकाउंट को सर आपको क्रेडिट करना चाहिए था पांच हजार से, वो आप क्रेडिट नहीं किए, वो वाला श्याम हजार, श्याम का अकाउंट को क्रेडिट करिए पांच हजार से, पहला तो ये। दूसरा श्याम अकाउंट को डेबिट करना ही नहीं था, आप जबरदस्ती डेबिट कर दिए, और पांच हजार से नहीं किए डेबिट, आप चार हजार से डेबिट किए, राइट। इसका मतलब अब जो चार हजार आप जबरदस्ती का डेबिट कर दिए, वो वाला चार हजार भी को क्रेडिट करिए। मतलब एक तो पांच हजार का क्रेडिट करना था, वो वाला पांच हजार क्रेडिट करिए, और एक जो चार हजार डेबिट नहीं करना था वो आप डेबिट कर दिए, उसको रेक्टिफाई करने के लिए आप चार हजार और क्रेडिट करिए। मतलब टोटल रेक्टिफाई कितना करिए, नाइन थाउजेंड। मतलब श्याम अकाउंट को अभी आप Rectification करिए टू श्याम्स अकाउंट, क्रेडिट करिए श्याम्स अकाउंट को नौ हजार से, नाइन थाउजेंड से। मतलब आप जब ट्रायल बैलेंस बनाए होंगे ना तो नाइन थाउजेंड का डिफरेंस आया होगा, और आप सस्पेंस अकाउंट को क्रेडिट साइड में लिखे होंगे नाइन थाउजेंड। फटाफट से एक बार प्लीज अग्री कर देना गाइस। ये वाला देखो क्या हुआ, करेक्ट अकाउंट में गया है, करेक्ट अकाउंट में गया मतलब श्याम अकाउंट में ही गया है, और ये भी करेक्ट है सर, आ, मतलब कि क्रेडिट साइड में जाना था, क्रेडिट साइड में गया है, बट आप पांच हजार की जगह चार हजार लिख दिए, मतलब आप एक हजार कमती कर दिए, मतलब क्रेडिट में एक हजार कम है, तो total of the credit side is one thousand short. तो इसका मतलब ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हो रहा होगा, सस्पेंस अकाउंट खुला होगा वन, वन थाउजेंड का, तो आप जर्नल एंट्री पास करना पड़ेगा। आप क्रेडिट में सस्पेंस अकाउंट को डाल के रखे होंगे वन थाउजेंड, इसलिए इसको रेक्टिफाई करने के लिए आपको जर्नल एंट्री पास करना पड़ेगा, suspense account debit to Shyam's account one thousand, right. अ, रोशनी फटाफट से कंफर्म करो, दोनों पॉइंट क्लियर है क्या, वन और थ्री?
We are discussing number 6 then. Point number 6, अच्छे से देखो, अकाउंट कौन सा? रॉन्ग अकाउंट, मतलब श्याम की जगह राम, श्याम की जगह राम। पहला बात तो सर इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, है ना। श्याम की जगह राम, लेजर चेंज हो गया, डेबिट और क्रेडिट का संतुलन अभी तक नहीं बिगड़ा, ठीक है। साइड देखो, साइड गलत हो गया, बस यहां बवंडर हो गया, साइड भी गलत हो गया। मतलब एक तो राम अकाउंट, एक तो राम अकाउंट आप चूज कर लिए और दूसरा आप क्रेडिट साइड की जगह डेबिट साइड कर दिए, राइट। श्याम की जगह राम, क्रेडिट साइड की जगह डेबिट साइड, ठीक है। अमाउंट 5000 का 5000 ही है। प्लीज सोचो कैसे रेक्टिफाई करोगे, ध्यान से सुनना सर। पहला पॉइंट, श्याम अकाउंट 5000 से क्रेडिट होना चाहिए था, नहीं हुआ, श्याम्स अकाउंट क्रेडिट करिए, टू श्याम्स अकाउंट 5000 करिए, ठीक है। और राम अकाउंट डेबिट नहीं होना चाहिए था, राम अकाउंट को भी आप डेबिट कर दिए। और देखिए रॉन्ग साइड बोल रहा है ना, एक तो रॉन्ग अकाउंट, राम का अकाउंट चूज किए और फिर क्रेडिट की जगह डेबिट कर दिए, मतलब आप राम अकाउंट चूज किए वही गलती कर दिए और उसके बाद आप उसको डेबिट कर दिए, मतलब राम अकाउंट भी डेबिट नहीं होना चाहिए था, 5000 से आप डेबिट कर दिए, उसको भी क्रेडिट करिए, मतलब to Shyam's account to Ram's account. और ऐसा एरर की वजह से ट्रायल बैलेंस ऑब्वियसली मैच नहीं हुआ होगा, 10,000 का डिफरेंस आ रहा होगा, वो 10,000 का डिफरेंस गया होगा सस्पेंस में, क्रेडिट में, उस सस्पेंस अकाउंट को डेबिट करिए। इसका जर्नल एंट्री फिर से बोल रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनो। अगर ये मेरे साथ सुन सुन के सोच पा रहे हो, अगर ये मेरे साथ सुन सुन के आप लोग वर्बली एकदम आराम से शांति से सोच पा रहे हो, this chapter is a very fundamental chapter, है ना। Suspense account debit 10,000 to Shyam's account 5,000 to Ram's account 5,000। Suspense account debit 10,000 to Shyam का अकाउंट 5,000 टू राम का अकाउंट 5,000। इस गलती का एरर, इस गलती का आपको Rectification बता रहे हैं, राइट। और ये एक ऐसा एरर है जो ट्रायल बैलेंस को असर करता है, ट्रायल बैलेंस पर इसका फर्क पड़ता है। Yes, it will affect. Last point, account to which the posting was made wrong है, राइट। मतलब श्याम की जगह राम, क्रेडिट की जगह डेबिट, हो गया कांड हो गया। ट्रायल बैलेंस में असर पड़ेगा क्या? हाँ, यहीं पे लिख दो, पड़ेगा। ऊपर से 5000 की जगह 4000, अमाउंट भी गलत, राइट। श्याम की जगह राम, क्रेडिट की जगह डेबिट, 5000 की जगह 4000। रेक्टिफाई कर सकते हो क्या? बोलो सर। श्याम अकाउंट को क्रेडिट करना था, 5000 नहीं किए, क्रेडिट कर दो। To Shyam's account credit 5000। Ram account को डेबिट नहीं करना था, कर दिए, क्रेडिट करो। कितना से कितना डेबिट कर दिए गलती से, 4000, तो क्रेडिट करो 4000। इसका जर्नल एंट्री बोल रहे हैं नंबर 7 का, सुन लो।
Suspense account debit 9000, 9000, to Shyam's account 5000, to Ram's account 4000। बस यहां पर आप लोग प्लीज मेरे को फटाफट कंफर्म करो, खाली एक एग्जांपल करेंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखना, और एक एग्जांपल जो करेंगे ना वो भी मेरे साथ साथ कर लेना, बड़ा मजा आएगा, राइट। इसमें अगर डाउट है तो बोलो, if you want me to repeat I will repeat. I am telling you, अपने ये वाला जो डिस्कशन की है ना, ऑलमोस्ट हर तरह का एरर अपने कैप्चर कर लिए। अब क्या चाहिए होता है इस चैप्टर में, अलग-अलग क्वेश्चन का लैंग्वेज रीड करके एरर को समझना, ये प्रैक्टिस आपके एंड से चाहिए, ठीक है। अपने एक क्वेश्चन के थ्रू इसको कवर करने का कोशिश करेंगे, अपने आज के क्लास में यही वाला एग्जाम्पल करेंगे, and through this example will try to cover the complete concept. क्या बोल रहा है सुनो, थोड़ा सा पेशेंस रखना, ये वाला एग्जाम्पल बहुत शांति से बिना हड़बड़ी के, है ना, पहले बोले थे थोड़ा सा एक्सटेंडेड क्लास है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखो और सुनो बात को अच्छे से समझते हुए। Rectify the following errors assuming that the errors were detected. Error कब पता चला, यही तो खेला है पूरा, इसी का तो खेला था, राइट। कब आइडेंटिफाई हुआ, कब डिटेक्ट हुआ। Errors were detected before the preparation of trial balance, after the preparation of trial balance, और एक और पॉइंट बोल रहा है यहां पर after the final accounts, but after the final accounts अपने बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहले अपने फोकस कर रहे हैं खाली before the preparation of trial balance and after the preparation of trial balance, but before final accounts. अभी तक फाइनल Accounts नहीं बना ये मान के, ठीक है। तो अपने क्या करते हैं, अगर गलती पकड़ा जाए ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले या फिर गलती पकड़ा जाए आफ्टर ट्रायल बैलेंस, राइट। अपने सिर्फ ए और बी डिस्कस कर रहे हैं, सी अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं। ध्यान से देखो क्या बोल रहा है, purchase plant for rupees ten thousand wrongly passed through the purchase account. ध्यान से समझो, प्लांट अगर खरीदते हैं, प्लांट खरीदे हैं, plant account is a fixed asset, plant is a fixed asset and plant account को डेबिट करना था। प्लांट कोई गुड्स नहीं है कि परचेज अकाउंट को डेबिट करेंगे। हाँ सर ये बात तो सही है, ठीक ही बोले, राइट। प्लांट कोई गुड्स नहीं है कि आप परचेज अकाउंट को डेबिट करो, लेकिन आप गलती से कर दिए हो through purchase account, right, wrongly passed through purchase account. Through purchase account अगर पास हो गया तो आप कर दिए purchase account debit to cash या क्रेडिटर जो भी, उसमें एरर नहीं है। एरर कहां पर है? प्लांट अकाउंट के जगह परचेज अकाउंट सेलेक्ट हो गया, राइट। ये रिकॉर्डिंग में एरर है, रिकॉर्डिंग में एरर है। Purchase plant was passed through, passed through मतलब एरर इन रिकॉर्डिंग, राइट। और ऐसा एरर है कि जिसके वजह से खाली लेजर का जो अकाउंट सेलेक्ट किए है ना, परचेज अकाउंट सेलेक्ट कर दिए गलती से, सेलेक्ट करना था अपने को प्लांट अकाउंट। प्लीज अग्री करो, ये वाला पॉइंट क्लियर है क्या? ये एक ऐसा एरर है जो डबल साइडेड एरर है, ट्रायल बैलेंस पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। तो इसका जो अपने जर्नल एंट्री पास करेंगे रेक्टिफाई करने के लिए, वो चाहे बिफोर ट्रायल बैलेंस हो या आफ्टर ट्रायल बैलेंस हो, सेम ही होगा। ये इस कैटेगरी में है, देखो इस कैटेगरी में है, इस कैटेगरी में है डबल साइडेड एरर, चाहे बिफोर ट्रायल बैलेंस हो चाहे after trial balance before final account हो। सिंपल सा जर्नल एंट्री पास कर दो। मेरे पास आंसर आ चुका है आप लोग का, फैंटेस्टिक। बाकी लोग भी जो अभी तक आंसर नहीं किए हैं प्लीज आंसर करो। सर आपको ना प्लांट अकाउंट को डेबिट करना चाहिए था, प्लांट अकाउंट डेबिट करना चाहिए था, और परचेज को आप जबरदस्ती डेबिट करके रखे हैं, प्लीज परचेज को क्रेडिट कर दीजिए। अमाउंट कितना है? टेन थाउजेंड।
ऑलराइट, और यहां पर भी plant account debit to purchase account 10,000। ये अपना हो गया number 1। Number 2, sales day book, sales day book was cast short by rupees 1000। Sales book है, सेल्स बुक का टोटल होना चाहिए था 15,000, गलती से टोटल कर दिए 14,000, 15,000 के जगह 14,000, मतलब अंडर कास्ट, कास्ट शॉर्ट, इसको दूसरे लैंग्वेज में बोलते हैं अंडर कास्ट। ध्यान से समझो, ये एरर ऑफ कमीशन तो है ही, एरर ऑफ कमीशन तो है ही, लेकिन ये एक ऐसा एरर है जिसके वजह से ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हुआ होगा, राइट। टोटलिंग में एरर है, टोटलिंग में एरर होने की वजह से सेल्स अकाउंट में जो क्रेडिट होता है, सेल्स अकाउंट में जो क्रेडिट होता है, सेल्स डे बुक का टोटल कहां जाता है, सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में। सेल्स डे बुक का टोटल जो सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में गया, वो जो 15,000 जाना चाहिए था वो खाली 14,000 गया, वो जो 15,000 जाना चाहिए था वो सिर्फ 14,000 गया। मतलब सेल्स अकाउंट में 1000 रुपया कम क्रेडिट हुआ हुआ है, सेल्स अकाउंट को और क्रेडिट करना है 1000 रुपया से, सेल्स अकाउंट को और कमती करना, सेल्स अकाउंट को और क्रेडिट करना है 1000 रुपीज से। और ये एक सिंगल साइडेड एरर है सर, और कोई भी कहीं भी कोई एरर नहीं है, खाली सेल्स अकाउंट में एरर है, खाली सेल्स अकाउंट में 1000 रुपया का और क्रेडिट करना और कुछ नहीं करना है। तो ये सिंगल साइडेड एरर है, इसके वजह से ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हुआ होगा। ट्रायल बैलेंस बनने के बाद वाला में आफ्टर ट्रायल बैलेंस में सस्पेंस अकाउंट के थ्रू एंट्री पास करना पड़ेगा, बट बिफोर ट्रायल बैलेंस में खाली लेजर में जाके अपने Rectification कर देंगे। सब कोई प्लीज बोलो ये बात समझ में आया क्या? बट अगर Rectification अगर आफ्टर ट्रायल बैलेंस है sir, suspense account debit 1000 to sales account 1000। Number 3, everyone careful.
Cash paid to Mister X for rupees thousand was posted to his account as hundred, है ना। मतलब अपने एक्स को पेमेंट किए, एक्स को जब पेमेंट किए तो मतलब क्या हुआ, अपने कैश अकाउंट को क्रेडिट किए और एक्स अकाउंट को डेबिट किए। कैश पेड टू एक्स का मतलब एक्स अकाउंट डेबिट, यस और नो। एक्स अकाउंट को जो डेबिट करना था for rupees thousand posted to his account, मतलब पोस्टिंग में गलती है, मतलब लेजर पोस्टिंग में गलती है, मतलब खाली एक्स के अकाउंट में गलती है, सिर्फ और सिर्फ एक्स के अकाउंट में गलती है। कितना, और his account as rupees hundred, मतलब रुपीज नाइन हंड्रेड एरर। एक्स का अकाउंट को और डेबिट करना था नाइन हंड्रेड से, वो डेबिट नहीं किए। एक्स का account should be debited more by rupees nine hundred. Okay, X का account should be debited more by rupees hundred. यहां पर हम लोग क्या करेंगे, I am waiting for your answer, अभी तक आप लोग का आंसर नहीं आया है। रुपीज नाइन हंड्रेड। लेकिन अगर आफ्टर ट्रायल बैलेंस है, मतलब डेबिट में जबरदस्ती का सस्पेंस अकाउंट खुला हुआ है, जबरदस्ती का सस्पेंस अकाउंट आ रहा है, X's account debit to suspense account nine hundred. Number four, purchase goods from Mister T for rupees three thousand five hundred, है ना, purchase goods from T for rupees three thousand five hundred was entered in the purchase day book as rupees five hundred. Recording में गलती है, परचेज डे बुक में ही गलत रिकॉर्डिंग हुआ अमाउंट का पांच सौ। टी से, मिस्टर टी है, मिस्टर टी से परचेज किए तीन हजार पांच सौ का। एंटर, एंटरिंग मतलब रिकॉर्डिंग, पोस्टिंग मतलब ledger posting, right, recording, entering, right, classifying, posting, ये बात, ये सब लैंग्वेज से आपको एकदम फेमिलियर होना है। तो was entered in the purchase day book as rupees five hundred.
लिखना था परचेज डे बुक में 3500, लिख दिया गलती से 500। ये एक डबल साइडेड एरर है क्योंकि परचेज डे बुक का टोटल भी रॉन्ग आया होगा, मतलब परचेज अकाउंट में जो गया वो भी 3000 कमती गया और टी अकाउंट मिस्टर टी का अकाउंट में जो क्रेडिट होना चाहिए था वो भी 3000 से कमती हुआ। मतलब परचेज अकाउंट को भी डेबिट करिए सर 3000 से और टी का अकाउंट को क्रेडिट भी करिए 3000 से। एंड ये क्योंकि सर डबल साइडेड एरर है तो दोनों में ट्रीटमेंट सेम होगा, before trial balance and after trial balance. इसमें कोई सस्पेंस अकाउंट नहीं खुला होगा। प्लीज बताओ एवरीवन, सस्पेंस नहीं आएगा इस जर्नल एंट्री में। सस्पेंस क्यों आएगा? सस्पेंस क्यों आएगा? क्योंकि रिकॉर्डिंग में गलती हुआ तो परचेज अकाउंट में डेबिट भी कमती हुआ और टी के अकाउंट में जो परचेज बुक से जाके क्रेडिट होता है वो भी सिर्फ 500 गया है ना, जाना चाहिए था साढ़े तीन हजार, three, three thousand five hundred. तो purchase account debit to T's account. Please confirm करो। Number 5, paid salary for rupees 3000, है ना, सैलरी का पेमेंट की 3000, wrongly passed through wages account. मतलब करना था सैलरी टू कैश, गलती से कर दिया wages to cash. Salary to cash की जगह वेजेस टू कैश। सर इसके वजह से डेबिट और क्रेडिट का संतुलन नहीं बिगड़ा, डेबिट एंड क्रेडिट का बैलेंस नहीं बिगड़ा, इसके वजह से ट्रायल बैलेंस तो मैच हो रहा होगा, ये ट्रायल बैलेंस को असर नहीं करता है, राइट। ये डबल साइडेड एरर है, इसके वजह से कोई सस्पेंस अकाउंट नहीं खुला होगा। इसका जो सर हम लोग Rectification करेंगे ना वो एक जर्नल एंट्री के थ्रू करेंगे और दोनों में Rectification सेम होगा, चाहे बिफोर ट्रायल बैलेंस हो या आफ्टर ट्रायल बैलेंस हो। बोलो इतना बात तो समझ में आया क्या? और अब सिंपल सा बात इतना है कि सर सैलरी अकाउंट को डेबिट करना था, नहीं किए, डेबिट कर दीजिए। वेजेस अकाउंट को डेबिट नहीं करना था, डेबिट जबरदस्ती करके रखें, क्रेडिट कर दीजिए। Salary account debit to wages account 3000। Salary debit होना चाहिए था 3000 से नहीं हुआ, और वेजेस जबरदस्ती 3000 से डेबिट हुआ है, क्रेडिट कर दीजिए 3000।
गाइस अग्री करो। See, I understand this was a very easy question. आप लोग जब अपने आप करोगे तो कुछ कुछ अच्छा क्वेश्चन आप लोग को मिल सकता है, राइट। डू नॉट वरी। आप लोग एक बार यहाँ पर आकर के थोड़ा सा इस सिचुएशन को एक बार एनालाइज करना, आप लोग को करेक्ट एंट्री मिलेगा। और दूसरा, थोड़ा सा लैंग्वेज के साथ आपको वेल वर्स होना पड़ेगा, दैट्स वाई थोड़ा सा प्रैक्टिस का जरूरत है इस चैप्टर में। But fundamentally conceptually I think अगर आप लोग इस डिस्कशन में पूरी तरह से अच्छे तरह से पार्टिसिपेट किए हो तो आप लोग को फंडा क्लियर है। थियोरिटिकल पॉइंट के लिए मेरे को error of principle and error compensating error भी डिस्कस करना है। सुनना, थ्योरी में ये सब क्वेश्चन बहुत इजीली पूछा जाता है। द थिंग इज, एरर ऑफ प्रिंसिपल का मतलब अपने अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स जानते हैं। We know there are some generally accepted accounting principles जो अपने को बोलता है कि किस चीज का कैसे अकाउंटिंग करना है, राइट। लाइक से फॉर एग्जांपल, अपने जब बेसिक्स पढ़ रहे थे एकदम, तो अपने बोले थे कि सर फिक्स्ड जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है ना, उसको अपने कैपिटलाइज करते हैं, फिक्स्ड एसेट्स में जाता है, और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हम लोग का एक्सपेंस है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाता है, ठीक है। और सर जैसे क्या होता है कि आप एक नया मशीन खरीदे हैं, नया मशीन का जो इंस्टॉलेशन होता है, वो नया मशीन का इंस्टॉलेशन का खर्चा भी असेट में कैपिटलाइज हो जाता है। नया मशीन को इंस्टॉल कराने का खर्चा भी असेट के अकाउंट में ही कैपिटलाइज हो जाता है, राइट। अब ये एक प्रिंसिपल है, लेकिन अगर आप इंस्टॉलेशन एक्सपेंस को आप रेवेन्यू एक्सपेंस अगर ट्रीट करते हो तो ये एरर ऑफ प्रिंसिपल हो गया, राइट। अभी जैसे अपने किए एक एरर जिसमें क्या हुआ, खरीदा क्या था, खरीदा प्लांट और मान लिया परचेज ऑफ गुड्स, राइट। ये प्रिंसिपल ही गलत है। गुड्स का अकाउंटिंग अलग तरीके से होता है, गुड्स का अकाउंटिंग परचेज और सेल्स और परचेज रिटर्न सेल्स रिटर्न के थ्रू होता है, बट प्लांट का अकाउंटिंग तो प्लांट अकाउंट ही डेबिट करना था, फिक्स्ड एसेट अकाउंट को डेबिट करना था, तो ये एरर ऑफ प्रिंसिपल हो गया, राइट। ये प्रिंसिपल ही कुछ गलत है, प्रिंसिपल ही कुछ गलत है, that is error of principle. Error of principle के वजह से जनरली ट्रायल बैलेंस को फर्क नहीं पड़ता है। अरे ट्रायल बैलेंस को क्या फर्क पड़ा, आपको डेबिट करना था प्लांट अकाउंट, आप गलती से डेबिट कर दिए परचेज अकाउंट, तो डेबिट और क्रेडिट का संतुलन तो नहीं बिगड़ा, तो ट्रायल बैलेंस को कोई फर्क नहीं पड़ा, राइट। तो एरर ऑफ प्रिंसिपल अपने को समझ में आ गया। Treating a revenue expenditure as capital expenditure और वाइसी वर्सा, और treating the sale of fixed asset ordinary sale, है ना, सेल किया फिक्स्ड एसेट और बोल रहा है सेल्स अकाउंट को क्रेडिट, गलत है, एरर ऑफ प्रिंसिपल है। इसके वजह से ट्रायल बैलेंस को फर्क नहीं पड़ता है, because total of the debit and the total of credit remains the same, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ा, ट्रायल बैलेंस विल मैच।
कंपेंसेटिंग एरर क्या होता है सुनना। कंपेंसेटिंग एरर का मतलब ऐसा दो सिंगल साइडेड एरर है ना, एक एरर है सिंगल साइडेड एरर है, ट्रायल बैलेंस नहीं मैच हो रहा होगा, और एक और एरर हुआ है सिंगल साइडेड एरर हुआ है, ऐसा दो एरर जो आपस में एक दूसरा को कंपेंसेट कर दे और आपको ट्रायल बैलेंस मैच हो जाए। ध्यान से सोचो, मतलब एक ऐसा एरर है जिसके वजह से सस्पेंस अकाउंट क्रेडिट साइड में लिखना था हजार, और एक ऐसा एरर है जिसके वजह से सस्पेंस अकाउंट लिखना था हजार रुपया डेबिट में, तो हजार डेबिट हजार क्रेडिट के चक्कर में कोई सस्पेंस अकाउंट खुला ही नहीं क्योंकि ट्रायल बैलेंस मैच हो चुका। बट इसका मतलब ये नहीं है कि एरर नहीं है, डबल डबल एरर है, दो दो एरर है, और दो एरर ऐसा है जिसके वजह से वो लोग आपस में एक दूसरे को कंपेंसेट कर दिया और ट्रायल बैलेंस मैच हो गया, राइट। थ्योरेटिकली ये आप लोग को एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। These are errors that cancel each other. Example, under posting of the purchase journal may be compensated और cancelled out with undercasting of sales journal, right. मतलब परचेज का टोटल भी कमती हो गया, सेल्स का टोटल भी कमती हो गया, तो परचेज का टोटल जो डेबिट में गया वो भी हजार रुपया कमती गया, सेल्स का टोटल जो क्रेडिट में गया सेल्स अकाउंट के वो भी हजार रुपया कमती गया। अरे दो दो एरर है, दो दो सिंगल साइडेड एरर है, दोनों में टोटलिंग में एरर था, लेकिन वो दोनों एरर ऐसा हुआ कि दोनों हजार हजार रुपया एक दूसरा को कंपेंसेट कर गया और ट्रायल बैलेंस मैच हो गया, ट्रायल बैलेंस विल मैच, ठीक है, राइट। तो देखो जो आज का अपना डिस्कशन था उसमें, अभी जो अपना डिस्कशन था उसमें सिर्फ अपना एक फाइनल Accounts का खाली जो है ना, फाइनल Accounts के बाद में क्या Rectification होता है, खाली वो वाला पॉइंट रह गया है। पांच मिनट में बताएंगे, सुन लेना, ठीक है। उसके ऊपर जो न्यूमेरिकल्स है, एग्जाम्पल्स है, वो आप लोग अपने आप करोगे तो समझ में आएगा। अभी हम इसका लॉजिक के साथ आप लोग को बता दे रहे हैं, सिर्फ I need just five to ten minutes और एग्जाम्पल के साथ एक दो एंट्री पास करके आप लोग को दिखाएंगे। देखो, राइट, पहले तो बैकग्राउंड एक बार सुनो। अभी तक अपने जितना भी एरर पढ़े हैं, थिंक आफ्टर ट्रायल बैलेंस, है ना, ट्रायल बैलेंस बन चुका, उसके बाद अपने जितना भी एरर जो पढ़े हैं, राइट, वो as it is, as it is apply होता है आफ्टर फाइनल Accounts में भी विदाउट एनी चेंज, सिवाय एक जगह के। उसका पहले लॉजिक समझो और फिर बताएंगे क्या डिफरेंस है। लॉजिक ये, फाइनल Accounts बन चुका ना, तो नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर में आप Rectification करोगे, राइट। थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी का, इकतीस मार्च बीस का फाइनल Accounts बन चुका। फाइनल Accounts बन चुका मतलब profit and loss account, trading and profit and loss account भी बन चुका और बैलेंस शीट भी बन चुका, ठीक है। जब trading PL and balance sheet already बन चुका तो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस कैलकुलेट हो चुका और बैलेंस शीट में असेट्स एंड लायबिलिटीज का एक समरी और कैपिटल का एक समरी अपने को मिल गया।
नेक्स्ट ईयर में कैरी क्या होता है? नेक्स्ट ईयर में कैरी क्या होता है? नेक्स्ट ईयर में जब आप ओपनिंग जर्नल एंट्री पास करते हो तो आप बैलेंस शीट का जितना भी आइटम है ना, असेट्स एंड लाइबिलिटीज, वो लेके चले जाते हो। ट्रेडिंग पीएल का कुछ नहीं जाता है, ट्रेडिंग पीएल तो खत्म हो चुका। ट्रेडिंग पीएल का तो जो नेट इफेक्ट आता है ना वो तो कैपिटल में चला गया, बात खत्म। ट्रेडिंग पीएल का तो जो नेट इफेक्ट आता है वो तो ट्रेडिंग पीएल का तो जो नेट इफेक्ट आता है वो तो कैपिटल में जाके खत्म हो गया, है ना, प्रॉफिट या लॉस जो भी आया खत्म। अब वो तो कहीं कैरी नहीं हुआ नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर में उसका कोई बैलेंस कैरी नहीं हुआ, राइट। थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी तक का जो परचेज अकाउंट का टोटल था वो तो उसी साल खत्म हो गया, परचेज अकाउंट नेक्स्ट ईयर थोड़ी ना कैरी हुआ। बट अगर श्याम के अकाउंट में कोई बैलेंस बच जाए तो नेक्स्ट ईयर श्याम का लेजर कैरी हो रहा है। श्याम क्योंकि एक अपना लाइबिलिटी है, श्याम्स अकाउंट फाइव थाउजेंड अपना एग्जांपल था, श्याम्स अकाउंट कैरी हो रहा है और श्याम अकाउंट अपना एक लाइबिलिटी है, तो assets and liabilities and capital का बैलेंस नेक्स्ट ईयर भी, balance sheet item next year भी कैरी होता है। Trading and profit and loss account last year he close हो चुका, मतलब सर इनकम और एक्सपेंस जितना भी है, इनकम ट्रायल बैलेंस बना, ट्रायल बैलेंस के अंदर जितना भी इनकम और एक्सपेंसेस का लेजर है वो चला जाता है ट्रेडिंग पीएल में, क्लोज हो जाता है, राइट। याद करो एक्सपेंस और इनकम को, एक्सपेंस और इनकम को ट्रेडिंग पीएल में ट्रांसफर करना मतलब इनकम और एक्सपेंस का लेजर को क्लोज करना, राइट। उसका लेजर को क्लोज कर देता है, खत्म कर देता है, जीरो कर देता है, कोई balance carried down brought down फिर नहीं रह जाता है, राइट। मान लो परचेज का टोटल आया दस हजार, अगर आपने उसको बाई ट्रेडिंग अकाउंट कर दे, बाई ट्रेडिंग अकाउंट कर दे, मतलब balance carried down brought down कुछ नहीं है, जीरो है। लेकिन श्याम अकाउंट को अपने टू बैलेंस कैरिड डाउन कर रहे हैं, मतलब उसका क्रेडिट बैलेंस है पांच हजार का, वो अपने बैलेंस शीट में लाइबिलिटी में दिखा रहे हैं एज ए क्रेडिटर, और वो नेक्स्ट ईयर भी कैरी हो रहा है। उसका ओपनिंग बैलेंस शीट जो बनेगा, ओपनिंग बैलेंसेस जो ब्रॉट डाउन होगा, उस जर्नल एंट्री में वो आएगा, asset account debit, asset account debit, asset account debit, to liability, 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 उस टू लाइबिलिटी में एक टू श्याम्स अकाउंट भी आएगा। इनकम एंड एक्सपेंसेस अकाउंट का खेला खत्म लास्ट ईयर ही। फाइनल Accounts अगर बन गया, फाइनल Accounts अगर बन गया, इसका मतलब सर इनकम और एक्सपेंस का लेजर अब क्लोज हो चुका, अब उसमें आप कोई एंट्री मत करिएगा। लेकिन अगर असेट या लाइबिलिटी में कोई प्रॉब्लम है, असेट लाइबिलिटी या कैपिटल में अगर कोई प्रॉब्लम है, तो उसका बैलेंस आप अभी भी कैरी हो रहा है, उसको आप ठीक करिए, उसको आप अभी भी ठीक करिए। अगर आपका error, if your error is identified after preparing final accounts, then do exactly the same treatment as after trial balance but before final accounts, exactly same treatment. सिर्फ और सिर्फ एक चीज चेंज होगा, क्या चेंज होगा सर? अगर आपके Rectification एंट्री में कोई इनकम या एक्सपेंस का लेजर है, या फिर मतलब कोई ट्रेडिंग पीएल वाला लेजर है, तो उस लेजर की जगह, मतलब सैलरी अकाउंट की जगह, वेजेस अकाउंट की जगह राइट। रेंट अकाउंट की जगह, कमीशन अकाउंट की जगह, इंटरेस्ट अकाउंट की जगह, ये सब लेजर जो है ना, जो इनकम और एक्सपेंस का लेजर है, वो इनकम और एक्सपेंस वाला लेजर की जगह आप पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट लिख दीजिएगा बस। आप profit and loss adjustment account लिख देना बस, दैट्स इट। अभी एग्जांपल आप लोगों को दिखाएँगे, दो तीन जर्नल एंट्री एरर दिखाएँगे और फिर उसका जर्नल एंट्री दिखाएँगे। वेट, चलो अपना वाला एग्जांपल ही कंप्लीट कर देंगे, जो अपने एग्जांपल नंबर वन किया था ना वही कंप्लीट कर देंगे। देख लो क्या हुआ, exactly same treatment as done in after trial balance but before final accounts. Only difference is that instead of nominal account or income expense account, profit and loss adjustment account is used. Logic: income or expense ledger is closed when trading and profit and loss account was prepared. सिर्फ इतना सा ट्रीटमेंट है। तो अपना जो एग्जाम्पल था उसको एक बार अच्छे से फटाफट से देख लो, ठीक है। After trial बैल, आफ्टर फाइनल accounts देख लो, यहां पे देखो आफ्टर ट्रायल बैलेंस में जो एंट्री आ रहा था ना, प्लांट टू परचेज, ये जो टू परचेज आ रहा है ना, ये ट्रेडिंग अकाउंट का आइटम है ना, इसीलिए यहां पे टू पीएल एडजस्टमेंट लिख दो, बस इतना सा फर्क है और कुछ नहीं है।
क्योंकि परचेज अकाउंट लास्ट ईयर क्लोज हो चुका, ट्रेडिंग पीएल बन चुका। आफ्टर फाइनल Accounts का मतलब ट्रेडिंग पीएल बन के नेट प्रॉफिट वगैरह कैलकुलेट होके खत्म हो चुका। अगर आप अभी करंट ईयर में, अब ये रेक्टिफाई कब हो रहा है, नेक्स्ट ईयर में हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वाला बात खत्म हो चुका, ये अब फर्स्ट अप्रैल वाला अकाउंटिंग ईयर, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन वाला अकाउंटिंग ईयर में आप चेंज कर रहे हो। तो अगर, अगर अब आप परचेज अकाउंट को क्रेडिट कर दोगे ना, तो आप करंट ईयर का ट्रेडिंग पीएल भी बेकार कर दोगे, करंट ईयर का जो प्रॉफिट निकालोगे वो भी रॉन्ग निकालोगे, करंट ईयर का ट्रेडिंग में जो परचेज अकाउंट जा रहा होगा वो गलत जा रहा होगा। तो आप करंट ईयर को आप गंदा नहीं करना चाहते हो, इसीलिए आप एक एडजस्टमेंट अकाउंट खोल देते हो जिसको आप बोलते हो profit and loss adjustment account, और उसको ईयर एंड में अलग से दिख-, देखा जा सकेगा कि अच्छा ये देखो पीएल एडजस्टमेंट में जो बैलेंस दिख रहा है ना, ये पुराना पाप के वजह से दिख रहा है, पुराने पाप के वजह से क्या प्रॉफिट या लॉस है वो अलग से दिख रहा होगा, तो वो बेटर प्रेजेंटेशन आएगा फाइनल Accounts का। बात समझ में आ रहा है क्या सबको? प्लीज अग्री करो यहां तक। मतलब नंबर वन का जो ट्रीटमेंट होगा सीधा सीधा plant account, I am waiting for the response, please बताओ। Plant account debit to purchase account के जगह, परचेज अकाउंट के जगह profit and loss adjustment account, simple. मतलब सर अमाउंट कितना है देख लो ना, अमाउंट यही वाला होगा यार, कोई चेंज है ही नहीं, दस हजार दस हजार, सिंपल, बस इतना सा चेंज है और कुछ चेंज है ही नहीं। आप लोगों को बस इतना केयरफुल रहना क्या कि सर कोई नॉमिनल अकाउंट है क्या, मतलब कोई इनकम या एक्सपेंस का अकाउंट है क्या, तो बस उसको चेंज करो, बाकी कोई चेंज है ही नहीं। नंबर टू वाला एंट्री देखो, सस्पेंस टू सेल्स हुआ था, तो अब क्या होगा, सस्पेंस अकाउंट डेबिट होगा सेल्स अकाउंट, क्योंकि एक नॉमिनल अकाउंट है, क्या होगा, क्या होगा, पीएल एडजस्टमेंट होगा। वेरी गुड, कंफर्म करो सबको, I am waiting for the response. Suspense to PL adjustment, amount one thousand. Number three, right, I am only looking at what after trial balance वाला, ठीक है ना, क्योंकि एकदम डिट्टो ट्रीटमेंट है। एक्स टू सस्पेंस, ध्यान से देखो, एक्स टू सस्पेंस हो रहा है, एक्स का अकाउंट कोई नॉमिनल अकाउंट नहीं है, वो तो पर्सनल अकाउंट है, वो तो क्या तो असेट या लाइबिलिटी वाला अकाउंट है, वो तो बैलेंस शीट में दिखने वाला अकाउंट है। और सस्पेंस अकाउंट जो खुलता है ना, वो एक्चुअल में उसका बैलेंस कैरिड डाउन होता है, बैलेंस ब्रॉट डाउन होता है, राइट। सस्पेंस अकाउंट को कहीं statement of PL, profit and loss या ट्रेडिंग में डाल के खत्म नहीं किया जाता है। सस्पेंस अकाउंट ट्रायल बैलेंस में एक नया क्रिएट किया हुआ लेजर है, उसको खत्म नहीं कर पाता है, क्या करेगा, तो वो कैरी होता है। तो सस्पेंस अकाउंट भी दिखेगा, मतलब यहाँ पे कोई नॉमिनल अकाउंट है ही नहीं इस जर्नल एंट्री में। मतलब ये वाला जो journal entry after trial balance में है, exactly same, exactly ditto entry X account debit to suspense account after final accounts में भी होगा। नंबर फोर, ट्रांजैक्शन नंबर फोर का ट्रीटमेंट यहाँ पे क्या किया, परचेज टू टी। टी तो सर पर्सनल अकाउंट है, मतलब बैलेंस शीट वाला आइटम है, और परचेज अकाउंट नॉमिनल अकाउंट है सर। परचेज अकाउंट की जगह पीएल एडजस्टमेंट को डेबिट करिए, मतलब what will be the entry after final accounts, profit and loss adjustment account debit to T's account, account debit to T's account. Amount बोलो, अमाउंट थ्री थाउजेंड है, राइट, थ्री थाउजेंड ही है ना, हाँ सर थ्री थाउजेंड है, ठीक है। Last, salary to wages, very careful. Salary to wages में बताओ क्या होगा, सैलरी भी नॉमिनल, वेजेस भी नॉमिनल, मतलब अगर अपने को आफ्टर फाइनल Accounts वाला ये वाला जर्नल एंट्री पास करना पड़े ना, the entry will be profit and loss adjustment account debit to profit and loss adjustment account. अगर ऐसा एंट्री पास करेंगे ना तो बेवकूफ लगेंगे। जरा सोचो इसका इंपैक्ट क्या हुआ होगा। लास्ट ईयर में जब पीएल बना था, मान लो पीएल बन गया, ट्रेडिंग और पीएल बन गया, तो नेट प्रॉफिट में कोई फर्क ही नहीं पड़ा, नेट प्रॉफिट में कोई फर्क ही नहीं पड़ा था लास्ट ईयर। जो खर्चा दिखना चाहिए था सैलरी में, वो सैलरी में नहीं दिख रहा था, वो वेजेस में दिख रहा था, ठीक है, नेट प्रॉफिट में तो कोई फर्क नहीं पड़ा था, राइट। इसीलिए एक्चुअल में कोई पीएल एडजस्टमेंट भी नहीं होगा, नो एंट्री। इस बात को समझ पा रहे हो क्या, बता देना यार प्लीज एक बार, right. This was the complete discussion, complete summary, complete revision of this chapter. However, this does not replace some good questions that you must practice. It was just conceptual clarity and full revision of the chapter, right? However, आप लोग को अपने आप कुछ अच्छा अच्छा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसका ऑल्टरनेटिव नहीं है। वो अपने ऑलरेडी रेगुलर क्लास में बहुत अच्छे से करते हैं, राइट। तो आप लोग अपने आप करिए, कोई भी इश्यू होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो just text me, right. When I will be discussing with you over call और ओवर मैसेज, जैसे भी अपने बात करेंगे, अगर जरूरत पड़ेगा तो गूगल मीट में मिलकर डिस्कस करेंगे। अम, जो भी डिस्कशन अपने करेंगे वो इसी लाइंस में होगा, जो आज का डिस्कशन रहा एग्जैक्टली इसी लाइंस में अपना डिस्कशन रहने वाला है, इससे अलग नहीं रहने वाला है। तो आप लोग का आज के क्लास से अभी कोई भी क्वेश्चन है तो पूछो, otherwise this revision is over. Thank you so much guys.